हेलो बच्चों, good morning, myself Devendra Agarwal, team maths. तो आज अपना Math-Chem का टेस्ट नंबर 19 हो चुका है। इसमें आपका मैथ का टॉपिक था डिफरेंशियल इक्वेशन। इसके बाद आपके पाँच टेस्ट और बचेंगे। पाँच क्यों बोला मैंने, क्योंकि छह टेस्ट थे जिसमें से लास्ट जो टेस्ट होगा आपका ग्यारह और बारह में, वो टेस्ट मर्ज करके एक बना दिया जाएगा, उसको स्टेटिस्टिक्स और रीजनिंग प्लस लास्ट में प्रोबेबिलिटी, इनको मिक्स करके एक टेस्ट बना दिया जाएगा। तो इसलिए पाँच टेस्ट आपके बचेंगे। उसके बाद आ जाएगा आपका JEE मेन का मेन एग्जाम। तो अच्छे से तैयारी करनी है, लगे रहो, मेहनत करते रहो। कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि जिसमें आपको अभी डाउट आ रहा है तो अब आप डाउट काउंटर पे आके पूछ लो, या कोई दिक्कत आ रही है तो बात कर सकते हो, ठीक है। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो देखो क्या कह रहा है, अपने को डिफरेंशियल इक्वेशन निकालनी है। प्रिमिटिव देखा है y बराबर a plus b e to the power five x plus c e to the power minus seven x. साफ दिख रहा है कितने अपने पास क्या ऑर्डर आने वाला है, थ्री ऑर्डर आने वाला है। तो करते हैं इसको डिफरेंशिएट। चलो तो क्या हो जाएगा, देखो वाई वन इक्वल टू कितना आ गया अपना, five b e to the power five x plus minus seven c e to the power minus seven x. मैंने क्या किया बताओ, मैंने ए का तो डिफरेंशिएशन हो गया जीरो, बाकी चेन रूल से दोनों का डिफरेंशिएशन कर दिया। अब क्या तरीका होगा, अपने को बी और सी को क्या करना है, यहां से रिमूव करना है। तो पहली बात तो क्या करो आप, देखो बी या सी किसी भी एक को ले लो और आप क्या करो इसको इंडिपेंडेंट बना दो, किससे, एक्स से। तो ई की पावर क्या है, माइनस सेवन एक्स। तो मैंने क्या किया, ई की पावर सेवन एक्स से throughout the equation multiply कर दिया। तो क्या मिलेगा मेरे को, वाई वन के साथ आ जाएगा e to the power plus seven x, five b के साथ आ जाएगा ई टू दी पावर पांच और सात कितना हो गया ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एक्स प्लस यहाँ पे कांस्टेंट क्या बचेगा, माइनस का सेवन सी, ठीक है, माइनस प्लस माइनस लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो माइनस का सेवन सी बच गया। अब इसको करते हैं अपन डिफरेंशिएट। तो यहाँ तो क्या लग गया, u into v rule, that is product rule. तो प्रोडक्ट रूल से क्या हो जाएगा, वाई वन का वाई टू इंटू ई की power seven x plus second का फंक्शन का सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन, तो क्या हो जाएगा e to the power seven x into seven, seven को आगे लिख लेते हैं। नेक्स्ट इक्वल टू यहाँ क्या हो जाएगा, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी बी ई की पावर ट्वेल्व एक्स प्लस जीरो हो गया। अब अब क्या करना है बताओ, अब ए बच गया, सॉरी बी बच गया, तो अब बी को इंडिपेंडेंट बना दो आप एक्स से, तो क्या हो जाएगा ई की पावर ट्वेल्व एक्स है, तो आप throughout the equation multiply कर दो e to the power minus twelve x से। चलो मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, देखो ये आ जाएगा y two into e to the power minus twelve x से करेंगे तो कितना हो जाएगा ये माइनस ट्वेल्व प्लस सेवन, क्या हो जाएगा माइनस का five x plus seven y one into e to the power, यहां भी क्या हो जाएगा माइनस का फाइव एक्स इक्वल्स टू क्या बचेगा बोलो सिक्सटी बी। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट कर दो तो ये कांस्टेंट भी गायब, तो क्या हो गया बताओ, लगाओ product rule, y three into e to the power minus five x minus five y two e to the power minus five x. समझ गए बात को, ई की पावर एक्स ई की पावर एक्स और माइनस फाइव एक्स का माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस अब इसको कर लो, ये क्या हो जाएगा seven y two e to the power minus five x again minus five seven जा थर्टी फाइव, तो minus thirty five y one into e to the power minus five x equals to क्या हो गया जीरो। तो ये आ गया आ गया आपके पास differential equation associated to the primitive this. तो देखो क्या आ गया सॉल्व करके, वाई थ्री के साथ क्या है, अकेला यही है वाई थ्री, तो वाई थ्री तो यही हो जाएगा, ब्लैक कलर यूज कर लें, कोई टेंशन नहीं है।
ये तो एज it is. अब बताओ यहाँ पर y2 का कोफिशिएंट क्या है, यहाँ पर माइनस फाइव और यहाँ पर क्या है प्लस सेवन, तो क्या बचेगा प्लस टू। तो y3 के साथ तो कुछ भी नहीं है, y3 के साथ तो e to the power minus का फाइव एक्स है और यहाँ बच गया प्लस का two y two e to the power minus का फाइव एक्स और लास्ट क्या बच गया बताओ thirty five y one minus thirty five y one e to the power minus five x. अच्छा सारे माइनस फाइव एक्स हैं, e to the power minus five x है, मल्टीप्लाई कर दो e to the power five x से, क्या बचेगा y three plus two y two minus thirty five y one, y three plus two y two, y three plus two y two दोनों आ रहे हैं, तो कौन सा minus thirty five y one था, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। ठीक है, बता की समझ में, चलें आगे नेक्स्ट। चलो क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, the differential equation of all the ellipse centred at origin and whose axis are along किसके कोऑर्डिनेट एक्सेस। तो कोऑर्डिनेट एक्सेस तो क्या है उसके एक्सिस है, और डिफरेंशियल एलिप्स जो है उसका जो सेंटर है वो कहां पर सेंटर्ड है, ओरिजिन पर। तो बताओ इक्वेशन क्या बनी होगी, x square upon a square plus y square upon b square equals to one. ठीक है, तो कर लोगे इसको डिफरेंशिएट आप, एक ए और बी को अपने को गायब करना है, जितने कांस्टेंट उतना ऑर्डर आने वाला है आपको पता है। तो क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा two x upon a square plus two y upon b square equal to zero. Y का डिफरेंशिएशन वाई वन बोल दूं मैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और बताओ टू कॉमन लेके कट जाएगा, एक काम करो एक्स को वहां ले चलो, तो क्या हो जाएगा y y one upon b square equals to minus का एक्स अपॉन ए स्क्वायर। ठीक है, अब एक काम करो जो कॉन्स्टेंट्स है ना उनको तो एक तरफ ले लो आप, और जो वेरिएबल है उसको एक तरफ ले लो। तो एक्स को यहाँ ले जाओ, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको यहाँ ले आओ, तो क्या बन जाएगा ये y y one upon x equals to minus का b square upon a square. तो ये तो क्या हो गया जीरो हो जाएगा इसका डेरिवेटिव। इसका कर लेते हैं अपन क्या क्वोशेंट रूल लगा के, तो u upon we में क्या हो जाएगा बताओ, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन प्रोडक्ट टू लगेगा अगेन, तो क्या हो जाएगा फर्स्ट फंक्शन का differentiation plus into second function plus second का derivative into first into denominator minus denominator का क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा एक्स का, तो सेम हो जाएगा न्यूमरेटर जो भी है अपॉन में एक्स स्क्वायर और इक्वल टू में क्या हो गया उसका डेरिवेटिव जीरो। तो आपके सामने आ चुका है आंसर, कर लोगे सॉल्व आगे, y two into x y into y two, y one का स्क्वायर आ रहा है और माइनस का वाई वाई वन, तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा एक्स वाई के साथ वाई टू, एक्स वाई के साथ d two y upon d x two, यानी कि पहला सेकंड ऑप्शन आ रहा होगा, है ना। चेक कर लोगे आराम से, x into d y upon d x का होल स्क्वायर आ रहा है, बिल्कुल d y upon d x का होल स्क्वायर आ जाएगा, माइनस का वाई वाई वन है, माइनस का y into d y by d x. ठीक है, कर लोगे, ठीक है। चलते हैं next question number third, the solution of the differential equation this. Solution करना है अपने को, डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है, तो बताओ क्या किया जाए। सबसे पहले तो क्या करें, सबसे पहला तरीका क्या होता है अपने को वेरिएबल सेपरेबल चेक कर लेते हैं। सेकंड नंबर पे देखते हैं कहीं लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन तो नहीं बन रही या होमोजीनियस तो नहीं है, है ना। तो सबसे पहले अपन ने क्या देखा कि e की पावर में क्या आ रहा है, y भी आ रहा है, x भी आ रहा है, तो अलग अलग कर लिया, क्या कर लिया था, dy upon d x equals to e to the power x into e to the power minus y plus e to the power two l n x into e to the power minus y. तो e to power minus y तो कॉमन आ गया और उसको नीचे ले आओ उधर, तो क्या हो जाएगा one upon e to the power minus y d y by d x बराबर में क्या हो गया बताओ, ई की power x plus e to the power two l n x है तो टू तो कहाँ चला जाएगा एक्स के पावर में, तो एल एन का बेस क्या होता है ई होता है, तो क्या बचेगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर, और सिंप्लीफाई कर लो तो ये तो बन गया ई की power y into d y, d x को वहां ले चलो, तो ये तो क्या हो गया, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया, वेरिएबल सेपरेबल की हेल्प से हो गया। और यकीन मानो है ना, जो JEE मेन में क्वेश्चन आएगा वो ज्यादा टफ नहीं आता है ना, तो इसलिए आप बड़े आराम से कर सकते हो क्वेश्चन को, है ना। तो क्या हो जाएगा बताओ, ई की पावर वाई का तो ई की power y equals to e की पावर एक्स, ई की power x plus x cube by three plus c. तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा चेक कर लेंगे फटाफट से, ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। चलें आगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, और differential function satisfies this, then which of the following is false. ठीक है, देखो सबसे पहले अपने को फंक्शन देखा है एफ एक्स, और इसमें अपने को पूछ रहा क्या है f dash x, f double dash x और एफ एक्स का मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू। तो पहली बात क्या है, अपने को एफ एक्स चाहिए, तो एफ एक्स निकालने के लिए क्या कर सकते हैं अपन बताओ, इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर सकते हैं, बट यहाँ पे क्या है ये एफ टी आ रहा है और कॉस टी, तो कॉस टी कॉस टी की कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत किसकी है एफ टी की। तो एक काम करते हैं अपन पहले थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। सिंप्लीफाई करोगे आप तो क्या आएगा, एफ एक्स इक्वल्स टू जीरो से x f t cos t d t. मैंने क्या कर लिया, दोनों फंक्शन को अलग अलग कर लिया, ठीक है ना। Cos of t minus x को अलग लिख रहा हूं मैं, ठीक है ना। माइनस क्या आ जाएगा, cos of t minus x, limit same zero से x dt। अब देखो एक काम करो आप, यहां पर है cos t और वहां पर है cos t minus x, तो एक काम करो आप यहां पर क्या लगा दो, जीरो से a property है ना, P4, तो क्या हो जाएगा जीरो से x लगाओ तो क्या आ जाएगा बताओ, cos of, जब t को आप रिप्लेस करोगे इससे जीरो माइनस एक्स से, हाँ x minus T से, a minus x करते हैं तो x minus T से, तो x minus T करोगे तो x से x cancel out हो जाएगा, क्या बचेगा सिर्फ माइनस टी। और जैसा कि आपको पता है cos फोर्थ क्वाड्रेंट में कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, तो cos of minus T लौट के क्या आ जाएगा, cos t आ जाएगा। तो चलते हैं थोड़ा सा और आगे, जीरो से x f t d t, f t cos t d t f x, ठीक है, ये आ गया। अब देखो cos of minus T तो क्या बन जाएगा cos t, इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाते हैं अपन फंक्शन पे एफ एक्स। अब एफ एक्स को फाइंड करने के लिए आप क्या करो, एक बार इसको क्या लगा दो, एफ डैश एक्स कर लो, है ना, डेरिवेटिव फाइंड कर लो एफ डैश एक्स। आपको क्या करना है, एफ डैश एक्स की वैल्यू भी निकालनी है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं। एफ डैश एक्स कैसे निकालोगे आप, लिबनिज रूल का यूज कर लो। तो लिबनिज थ्योरम में क्या करते हो बताओ आप, अपर लिमिट रखते हैं अपन, फिर अपर लिमिट का derivative minus lower limit put करते हैं, लोअर लिमिट का डेरिवेटिव। तो लोअर लिमिट तो क्या है जीरो, तो उसके लिए तो जरूरत है नहीं करने की, सीधे रखो। तो क्या आ गया बेटा, f x into cos x x का डेरिवेटिव वन माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos t हो जाएगा, इवन फंक्शन है cos, तो क्या बचेगा अपना cos x, ठीक है, ये आ गया। अब बहुत ही आसान है, ध्यान से देखें आप लोग, इसको मिटा दूं, चलो यहीं कर देते हैं ऊपर। तो क्या आ गया आपके सामने, एफ डैश एक्स माइनस का cos x into f x equals to minus का cos x। अब आप देखो ये क्या बन गई, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई, ठीक है ना, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई, dy upon d x minus cos x into d y into y बराबर में माइनस का cos x। तो ये तो बन गया अपना p और ये बन गया अपना q, यानी कि ये हो गया qx और ये हो गया px, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करोगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने अपन, पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा बताओ, e to the power integration of p x d x, तो क्या हो जाएगा माइनस का cos x dx, तो क्या आ गया ये e to the power minus का sin x। तो सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है अपना बताओ, y y into y into क्या हो जाएगा बताओ, इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी कि e की power minus sin x equals to integration of बताओ क्या आ जाएगा, integrating factor into q x, q x है अपना माइनस का cos x dx, ठीक है। तो इसको भी ड्रॉप कर देते हैं, आ जाओ। तो बताओ क्या आ गया यहां से आंसर, इसको एफ एक्स ही लिख दूं मैं, है ना, एफ एक्स की बात, एफ एक्स में बातें कर रहे हैं अपन, एफ एक्स लिख लेते हैं ना। तो क्या आ गया आंसर अपना, f x into e to the power minus sine x equal to e की power minus sine x into minus cos x है, तो साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस होता है, माइनस साइन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, माइनस कॉस एक्स। तो सब्स्टिट्यूशन की हेल्प से क्या हो जाएगा, माइनस साइन एक्स तो मैं टी पुट करूं तो ये पूरा क्या बन जाएगा, dt बन जाएगा। तो e की पावर t का इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, e की पावर t, that is e की power minus sine x plus c। यहां तक सही है। अब मेरे को c की वैल्यू चाहिए, तो आप देखो ध्यान से f0 की वैल्यू क्या आएगी ये चेक करो आप, है ना। तो एक बार मैं क्वेश्चन पे लौट के आ रहा हूं, तो बताओ f0 की वैल्यू चेक करनी हो मेरे को, तो जीरो से जीरो लिमिट हो गई, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो सिंपली अपन कह सकते हैं f0 की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। क्लियर। तो आप इसमें f0 की वैल्यू निकाल लो, तो f0 रखोगे तो कितना आ जाएगा, ये तो जीरो आ गया, इक्वल्स टू ई की पावर जीरो कितना हो जाएगा, वन प्लस सी। तो यहां से क्या आ रहा है, सी की वैल्यू माइनस वन, सी की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब मैं ऐसा करता हूं, एक बार इसको लिख देता हूं सॉल्यूशन को, और उसके बाद मिटा दूं उसको मैं, आ जाओ। तो फाइनली आ चुका है आपके पास एफ एक्स इंटू ई की power minus sine x equal to e to the power minus sine x plus c यानी कि माइनस वन, ठीक है, माइनस वन, ठीक है। ई की पावर माइनस साइन एक्स से यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो ई की पावर साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दो पूरे को, क्या बन जाएगा एफ एक्स इक्वल टू ये वन माइनस ई की पावर माइनस साइन एक्स, ठीक है, ये आ गया, हाँ sorry plus sine x, e की पावर साइन एक्स से मल्टीप्लाई किया ना पूरे को इसलिए। अब अपने को क्या चाहिए बताओ, अपने को चाहिए एफ एक्स की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू। तो बताओ साइन एक्स की रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन, साइन एक्स की रेंज यदि माइनस वन से प्लस वन है तो इसका मतलब क्या हो गया, मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगी जब एफ एक्स, एक्स की वैल्यू क्या रखोगे माइनस पाई बाई टू। अच्छा जब ये मिनिमम होगा तो ये क्या आएगा, मैक्सिमम आएगा, तो इस पे आएगी इसकी मैक्सिमम वैल्यू, तो वन माइनस क्या हो गया बताओ, ये मिनिमम कर दिया तो ई की पावर माइनस वन, ठीक है। तो f of minus five two पे ये जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, मैक्सिमम आ रही है ना, तो मैक्सिमम वैल्यू तो क्या होगी one minus e to the power minus one, बिल्कुल सही बात है। और मिनिमम वैल्यू कब आएगी बताओ, जब आप ज्यादा घटाओगे वन में से तो ये जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, कम आएगी, तो ये वैल्यू मिनिमम आ जाएगी। तो x की वैल्यू जब आप पाई बाई टू रखोगे तो f pi by two की वैल्यू कितनी आ रही है चेक कर लो, तो साइन पाई बाई टू कितना हो गया वन हो गया, तो क्या आ गया वन माइनस ई, तो ये आ गई इसकी क्या मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू क्या होगी वन माइनस ई, इसका मतलब ये ऑप्शन भी सही है। अब डैश की बात कर लेते हैं ना डेरिवेटिव की इसकी, तो बताओ जरा मेरे को एफ डैश के बारे में, एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा, एफ डैश एक्स आ जाएगा आपका वन का डिफरेंशिएशन जीरो माइनस ई की पावर साइन एक्स का ई की पावर साइन एक्स इंटू क्या हो जाएगा कॉस एक्स, तो इसकी वैल्यू निकाल लो आप, बताओ क्या नहीं चाहिए आपको, आपको क्या चाहिए बताओ, एफ डैश जीरो चाहिए, एफ डैश जीरो की वैल्यू निकालो, जीरो रखोगे तो कितना आ गया, ई की पावर जीरो कितना हो गया वन, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होगी वन, और आगे साइन क्या है माइनस, तो एफ डैश जीरो आ रहा है मेरा माइनस वन, और इन्होंने क्या दे रखा है प्लस वन, तो इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है, इसका मतलब ये ऑप्शन भी सही होगा, ठीक है, कर लोगे आप आराम से, चलें आगे, चलो एफ डबल डैश कर लोगे ना आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, छोटा सा फंक्शन है। Next question number five, solution of differential equation this, एक इक्वेशन दे रखी है, इसका डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन पूछ रहा है आपसे। तो इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालने के लिए देखो यहाँ भी dy upon dx है, यहाँ भी dy upon dx है, एक तरफ एक तरीका तो ये था कॉमन लेता मैं, बट कॉमन लेने से बात नहीं बनेगी है ना। आप क्या करो dy upon dx दो जगह आ रहा है तो dx upon dy से मल्टीप्लाई कर दो, you will get x plus y into y into dx upon dy equals to y cube. Y से मल्टीप्लाई करोगे तो it will become dx upon dy plus one upon y into x equals to y square, सही है। अब लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन चुकी है, ठीक है ना, जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है आपका x, independent क्या है y इस बार। तो क्या हो जाएगा बताओ, ये तो हो गया अपना py, ये क्या हो गया अपना qy। तो सबसे पहले क्या निकालूंगा मैं इसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, e की पावर बताओ, e का पावर आ जाएगा integration of E to the power integration of p y, तो पी वाई क्या है one upon y d y, तो कितना आ गया l n y, l n y का क्या हो जाएगा वाई, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आ गया इसका वाई आ गया। तो सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन क्या हो जाएगा, integrating factor into x equals to integration of integrating factor into q y, q y की वैल्यू क्या है वाई स्क्वायर, तो ये आ गया इंटू डी वाई। तो क्या आंसर आ रहा है अपना फाइनली वाई इंटू एक्स बराबर वाई क्यूब बन गया, वाई क्यूब का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा वाई की power four upon four plus c. तो आंसर क्या आएगा अपना एक्स वाई बराबर वाई की power four upon four plus c. देख लें ऑप्शन, एक्स वाई बराबर वाई की power four upon four plus c, option number one correct है इसका मतलब इसका सही है। चलें आगे, बात आ रही है समझ सारी, है ना। थोड़ा सा मेहनत करें, कोई टॉपिक में दिक्कत आ रही है तो आप आके पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अभी टाइम है अपने पास, है ना, अच्छे से कर सकते हो। मैथ्स में मेन बात है पेपर जरा टफ नहीं आएगा, आप आराम से करो सॉल्व, एकदम काम होके, है ना, एकदम शांत होके क्वेश्चन को करना है, सही करके आओगे पक्का सॉल्यूशन ना, कोई दिक्कत ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या कह रहा है, equation of the curve passing through two comma one which has constant subtangent. अब आपको बताऊं सब टेंजेंट, तो आपको ये चार बातें इसमें आती हैं कई बार एग्जाम में, क्या कि टेंजेंट, सब टेंजेंट, नॉर्मल और सब नॉर्मल, इनकी जो लेंथ है ना वो रटनी पड़ती है कई बार आप लोगों को, है ना, रटने की जरूरत नहीं है आपको, तरीका बता रहा हूं, बहुत अच्छा है, छोटा सा है, सुन लो। सबसे पहले क्या करना है आपको, आपको ये तो पता ही है, सबसे पहले आपने क्या पढ़ा टेंजेंट, फिर क्या पढ़ा नॉर्मल, फिर पढ़ा आपने सब टेंजेंट और फिर सब नॉर्मल। इनकी लेंथ आपको चाहिए तो क्या कर लो आप सीधे सीधे जिस पॉइंट पे निकाल रहे हो एक्स वन वाई वन, वो आ गया वाई वन अपॉन में, यहाँ पे भी वाई वन आएगा, यहाँ भी वाई वन आएगा और यहाँ भी वाई वन आएगा, है ना। अब कुछ नहीं करना आपको, क्या करना है आपको पता है, सबसे पहले क्या पढ़ा आप लोगों ने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में, साइन, फिर कॉस, फिर टेन, फिर कॉट। तो इसको डिवाइड कर दो साइन से, इसको डिवाइड कर दो कॉस से, इसको डिवाइड कर दो टेन से और इसको डिवाइड कर दो कॉट से, है ना। हमेशा याद रहेगा आपको, है ना, हमेशा याद रहेगा। This is the length of tangent. तो ये जो है थीटा क्या है इसमें, थीटा स्लोप हो गया, उस पॉइंट पे क्या हो गया, स्लोप हो गया टेंजेंट का, बस कुछ नहीं करना आपको। तो टेन थीटा तो आपको पता है ही, उसकी हेल्प से आप cot theta, cos theta, sine theta रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये याद करने की जरूरत नहीं है, समझ लो बस एक बार, है ना। तो आपको क्या कह रहा है, सब टेंजेंट कांस्टेंट है, यानी कि ये कांस्टेंट है। तो बताओ क्या करें अपन, सबसे पहले बताओ टू कॉमा वन पॉइंट है वो, तो क्या कहना चाह रहा है, वाई अपॉन में टेन थीटा, यानी टेन थीटा मतलब क्या हो गया बताओ, d y upon d x, y y one upon d y upon d x, ये क्या है कांस्टेंट है, तो के मान लें इसको अपन, तो क्या हो जाएगा बताओ, वाई बराबर k into d y upon d x आ गया, ठीक है। अब बताओ क्या हो जाएगा, ये dx को ऐसा करो इधर ले आओ, तो k को भी इधर ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल्स टू क्या आ जाएगा one upon y into d y, ठीक है ना, कोई पॉइंट ले लिया है ना, मूविंग पॉइंट वाई है ना, वाई वन क्या है कांस्टेंट पॉइंट नहीं है, क्या है कोई किसी पॉइंट पे, किसी पॉइंट पे जो टेंजेंट सब टेंजेंट की लेंथ है वो कांस्टेंट है ना, इसलिए। अब बताओ तो इसका डेरिवेटिव तो क्या आ गया वन अपॉन, कर दें इंटीग्रेट दोनों तरफ, तो क्या आ गया one upon k into x बराबर एल एन वाई plus L N C कर दें, इसको सी कर दें, चलो सी कर लेते हैं ना, कांस्टेंट कोई दिक्कत नहीं है, सी आ गया। अब क्या करना है अपने को, टू कॉमा वन से पास कर रही है ये, तो ये कर भी दी, टू कॉमा वन से पास करेगा तो क्या हो जाएगा, टू कॉमा वन इसको सेटिस्फाई करेगा, रख दो इसमें टू कॉमा वन, तो बताओ क्या आ जाएगा, one upon k into two equals to L N one plus c. तो सी की वैल्यू क्या आ रही है, लॉग वन तो जीरो हो गया, टू अपॉन के आ गया, सी कितना आ गया टू अपॉन के, तो इसको रख दें इसमें टू अपॉन के को, बताओ क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा one upon k into x equal to L N y plus two upon k, k से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा k L N y plus two बराबर एक्स। बताओ कौन सा ऑप्शन सही है, k L N y equals to k L N y equals to x minus two, यानी कि ऑप्शन नंबर वन सही होगा। के बोले तो लैम्डा एक ही बात है ना, कोई दिक्कत नहीं है, कांस्टेंट है वो। चलें आगे, ये आप ध्यान रखें ना कि y upon में sine theta cos theta tan theta cot theta है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ <clears throat> क्या कहना चाह रहा है, equation of curve such that the intercept on x axis. Question आपने पढ़ा होगा, एक बार में उसका समझ में नहीं आया हुआ है ना। तो देखो कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन में, एक कोई कर्व है और उसके किसी पॉइंट पे आपने एक टेंजेंट ड्रॉ किया जो एक्स एक्सिस को कट करता है। तो जैसे मैं मान लूं ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है, ये एक कर्व है और इसके किसी पॉइंट पी मान लेते हैं अपन, और ये एक्स कॉमा वाई दे रखा है ना, इसके किसी पॉइंट पे आपने टेंजेंट ड्रॉ कर दिया। अब ये जो टेंजेंट है वो एक्स एक्सिस को जहां कट कर रहा है उसकी ओरिजिन से डिस्टेंस है, ओरिजिन से डिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, एक्स इंटरसेप्ट। तो ये जो डिस्टेंस है वो क्या है, डबल ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट, यानी कि इस पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है उसका डबल है, तो कितना हो गया ये टू एक्स हो गया, तो ये डिस्टेंस होगी टू एक्स। दूसरी बात, अब ये कह रहा है ये जो कर्व है वो कहां से पास कर रहा है, किसी पॉइंट वन कॉमा टू से पास भी कर रहा है, चलो उसको अपन बाद में कर लेंगे। पहले एक बात बताओ, एक कोई जनरल पॉइंट है पी और उस पर मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ करी, तो उसकी इक्वेशन आप लिख लोगे आराम से, क्या हो जाएगी, y minus y one equal to m into x minus x one. तो y minus वाई वन बोले तो यहाँ पे x कॉमा वाई लिखा हुआ है, तो ऐसा करो कैपिटल वाई ले लेते हैं, y minus y one equal to m, m कितना लिख लेंगे बताओ, dy upon d x equal to x minus x one, क्या हो जाएगा x माइनस स्मॉल एक्स लिख लेते हैं। अब ये बताओ, अब ये कहां से पास कर रहा है, जिस पॉइंट से पास कर रहा है इसको क्यू मान लेते हैं, तो क्यू पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या रहे होंगे बताओ, जिस पॉइंट पे कट करेगा वहां पे वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा इसका, जीरो होगा, तो इसको मान लेते हैं अपन अल्फा कॉमा जीरो, तो y की वैल्यू मैं जीरो कर दूं इस इक्वेशन में तो मेरे को ये वाला पॉइंट मिल जाएगा, और इसकी डिस्टेंस कितनी है टू एक्स, तो ये अल्फा कितना हो गया अपना टू एक्स हो गया। तो चलो करते हैं शुरू, तो टू एक्स कॉमा जीरो रख दूं इसमें मैं, तो टू एक्स कॉमा जीरो हो तो कितना आ जाएगा, zero minus y equal to d y upon d x, और यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स माइनस एक्स। बोलो गलत तो नहीं है बात, ये पॉइंट जो है एक्स कोऑर्डिनेट इसका ये डबल था, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये एक्स है एक्स कोऑर्डिनेट, तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स। तो बोलो कितना हो जाएगा डिफरेंस, इसको सिंप्लीफाई करें थोड़ा सा, माइनस वाई बराबर कितना हो गया d y upon d x into x, तो एक काम करो one upon x into d x आ गया, माइनस का one upon y into d y आ गया, है ना, ठीक है। अब बताओ क्या करा जाए, कर लेते हैं, मतलब बताओ इंटीग्रेट कर लेते हैं, क्या आ जाएगा बताओ, ये आ जाएगा l n x minus l n y plus l n c कर लें, तो कितना हो जाएगा l n of x plus l n y equal to क्या हो जाएगा l n of x into y बराबर एल एन सी, तो एक्स इंटू वाई बराबर क्या आ गया, सी आ गया। तो यहां से जो कर्व आ रहा है वो क्या आ रहा है, एक्स इंटू वाई बराबर सी आ रहा है। अब ये क्या चिल्ला रहा था, ये कह रहा था कि ये जो कर्व है कहां से पास कर रहा है, वन कॉमा टू से, तो वन कॉमा टू से पास करा दो, तो वन इंटू टू बराबर सी, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू। तो एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आ रहा है एक्स इंटू वाई बराबर टू, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा बताओ, ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है इसका मतलब, ठीक है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पर। The solution of differential equation x dy minus y dx बराबर zero. Solution of differential equation x into dy minus y dx बराबर जीरो, क्या हो जाएगा बताओ, एक्स dy बराबर y dx। Exact differential equation में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधे कर लो, है ना, आराम से। One upon y dy equal to कितना आ गया, one upon x d x. Integrate करोगे क्या आ जाएगा, l n y equal to l n x plus l n c, तो क्या आ गया, वाई बराबर एक्स सी या सी एक्स लो, एक ही बात है, है ना। Log a plus log b क्या होता है, लॉग ए इंटू बी, तो वाई बराबर क्या आ गया, सी एक्स, यानी क्या हो गया, एक लाइन है जो कहां से पास कर रही है, ओरिजिन से, मूल बिंदु से, ठीक है। चलें आगे, चलो next question number ninth, the solution of differential equation this. Solution निकालना था अपने को, क्लियरली अपने को दिख रहा है क्या कि एक ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है ना, dy by d x plus p x into y equals to q x, ठीक है। तो कर लें, करें शुरू। पी एक्स का वैल्यू कितना है थ्री और क्यू एक्स का वैल्यू कितना है कॉस स्क्वायर एक्स। तो क्या होता है तरीका अपना पता है आपको, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं पहले, e to the power integration of p x d x, तो क्या है यहाँ पर थ्री, तो थ्री डी एक्स कितना आ गया बताओ, e to the power three x आ गया। I F solution of differential equation क्या आ जाएगा बताओ, y into e to the power three x equals to integration of q x into integrating factor, यानी कि cos square x into e to the power three x d x, ठीक है। अब इसको क्या करोगे आप, one minus cos two x upon two लिख के चेंज करोगे, कैसे लगाते हो one minus cos two x, one plus cos two x, y into e to the power three x, क्या लिख दूं बताओ, one plus cos two x upon two e to the power three x d x. अब थोड़ा समझो इसको, इसको मिटा दूं पहले, है ना। आ जाओ, देखो क्या हो गया ये y into e to the power three x equals to one by two e to the power x का तो क्या हो गया e to power e to the power three x upon three, ये तो हो गया अलग, प्लस नेक्स्ट क्या बच गया वन अपॉन टू, और इंटीग्रेशन के अंदर क्या बच जाएगा ई की power three x into cos two x d x. अब इसका इंटीग्रेशन बाई पार्ट से अपन करते हैं, पता है सबको, और e की power a x into cos b x का आपने याद किया होगा डायरेक्ट क्या होता है, e to the power a x into cos b x होता है e की पावर ए एक्स यानी कि e to the power three x upon में a square plus b square, कितना हो गया three square plus two square into क्या आएगा बताओ ए साइन बी एक्स जो भी है यानी कि three sine two x plus b cos two x, तो क्या हो जाएगा टू कॉस टू एक्स। यदि यहाँ पे साइन होता तो क्या आ जाता बीच में माइनस साइन आ जाता, बस ये डिफरेंस होता है। प्लस आगे क्या चल रहा है अपना e to the power three x upon में कितना है यहाँ पर six equals to y into क्या है e to the power three x. अब कुछ नहीं करना आपको, सिंप्लीफाई करना है। यहाँ पे कितना हो गया thirteen, thirteen into two twenty six आ गया, और e की पावर थ्री एक्स वहां भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है, तो एक काम करना आप e की पावर थ्री एक्स से डिवाइड कर देना, प्लस सी आएगा, तो c into ई पावर क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, उसको सिंप्लीफाई कर लेना, ऑप्शन मैच कर लेना जो भी आ रहा हो, नीचे सिक्स और ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, देख लेंगे जो भी ऑप्शन आ रहा है, कर लोगे। चलें आगे, चलो इंटीग्रेशन में पार्ट लगाओगे तो काफी लेंथी हो जाएगा, है ना, तो आप थोड़ा कुछ बातें याद भी रखें जल्दी करने के लिए क्वेश्चन को। देखो next question number ten, in a curve y बराबर f x passing through the point one comma two is the solution of this. तो आप देखो डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है वो कैसी है, देखो होमोजेनियस है, होमोजेनियस है तो क्या करेंगे बताओ, y की जगह क्या रख दोगे आप vx रख देना, तो y की जगह vx रखोगे तो dy upon dx की वैल्यू क्या आ जाएगी बताओ, u into we rule लगा दें, प्रोडक्ट रूल, क्या हो जाएगा x का डिफरेंशिएशन वन प्लस v का differentiation dv upon dx, x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं अपन, ठीक है, तो dy upon dx क्या, तो x को dx को नीचे ले जाना, तो dy upon dx तो रिप्लेस हो जाएगा इससे, तो क्या लिख दूं बताओ v plus x into dv upon dx, और बाहर क्या है इसके टू एक्स स्क्वायर। अच्छा राइट साइड में क्या आ जाएगा टू एक्स इंटू वाई की जगह we x रखोगे आप, तो y की जगह we x रखोगे तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर we plus में क्या आ जाएगा वी स्क्वायर एक्स स्क्वायर। यहाँ तक तो क्लियर है मामला, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स स्क्वायर कॉमन लेके कट कर दो तीनों जगह से। अब ध्यान से देखो फर्स्ट टर्म क्या आएगा टू we, यहाँ पर क्या है टू we, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया पूरा फर्स्ट टर्म। क्या बच गया अपने पास x into d v upon d x two के साथ है ना, two x into d v upon d x equals to v square बचेगा। अब बताओ इसको ऐसा करें सेपरेबल वेरिएबल सेपरेबल से कर लें, one upon v square into d v बराबर one upon two x into d x. इसको सॉल्व कर लोगे आराम से आप। इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया माइनस वन अपॉन we, इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया half L N x, plus में क्या आ जाएगा सी। अब ये क्या कह रहे थे अपने से कि ये जो कर्व है कहां से पास कर रहा है वन कॉमा टू से, तो वन कॉमा टू क्या करेगा इसको सेटिस्फाई करेगा। उससे पहले आप एक काम करना, इसको मिटा दूं, V की जगह रख देना आप वाई अपॉन एक्स, ये रहा, y की जगह मैंने क्या रखा था we x, तो v की जगह आ जाएगा y upon x, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का y upon x, तो माइनस का क्या हो गया बोलो, माइनस वन अपॉन we की जगह क्या हो गया minus x upon y equal to one upon two L N x plus c, और ये कहाँ से पास कर रहा है अब वन कॉमा टू से, तो एल एन वन की वैल्यू जीरो और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस का हाफ, तो सी की वैल्यू आ गई बेटा माइनस हाफ, सी की वैल्यू माइनस हाफ जो आई है उसको यहाँ रख के क्या करना है अपने को f of one by two की वैल्यू निकालनी है, निकाल लोगे आराम से। चलो मैं थोड़ा सा सॉल्व कर देता हूँ। और क्या आ गई minus x upon y equal to minus half L N half, और सी की वैल्यू क्या आई थी माइनस हाफ, ठीक है। सॉल्व करें इसको अपन, अब कहां पर वैल्यू निकालनी है हाफ पर, तो x की वैल्यू हाफ यहां रखनी है, यहां मैं रख चुका हूं, तो क्या आ जाएगी माइनस का one upon two y equals to, यहाँ प्लस हाफ था ना, ये प्लस हाफ था, हाफ एल एन एक्स कैसा था प्लस का था, हाफ एल एन एक्स, तो कितना हो गया ये हाफ। अच्छा L N one upon two को क्या ले सकते हैं अपन, एल एन टू की power minus one minus one by two, ठीक है। तो ये माइनस वन जो पावर है वो कहाँ जाएगी, आगे आ जाएगी। अच्छा टू सब जगह से क्या हो गया कैंसिल आउट हो गया तीनों जगह से, तो क्या बच गया माइनस का वन अपॉन वाई बराबर माइनस का L N two minus one, minus common लेके कट कर दो, तो वाई बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से, वाई बराबर आएगा वन अपॉन में one plus L N two. तो जो ऑप्शन सही होगा इसका कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, है ना, आपको जो ऑप्शन मिला होगा फोर्थ ऑप्शन मिला होगा, फोर्थ नहीं होगा, है ना, फोर्थ नहीं होगा, इसका क्या होगा चौथा ऑप्शन सही होगा, है ना। तो आंसर की में हो सकता है फोर्थ को ऑप्शन मिला होगा आपको, तो उसको करेक्ट कर लेना, थर्ड ऑप्शन है, चेकिंग जो होगी वो थर्ड ऑप्शन के हिसाब से होगी आपको, है ना, तो इसको ध्यान रखें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, तो ये नहीं सोचना है कि की करेक्शन है ना, आंसर आपका सही आएगा। Y बराबर y x is the solution of differential equation dy upon d x plus tan x into y बराबर sin x, zero से पाई बाई थ्री के बीच में x with y zero बराबर zero, then y of pi by four equal to किसके होगा। तो एक काम करो, पहले तो अपन क्या निकाल लें, फंक्शन निकाल लें। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले क्या देखा dy upon D x, और ये क्या बन गया अपना पी एक्स और ये q x, linear differential equation बन रही है। सबसे पहले क्या करोगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालोगे आप। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, e to the power integration of इसका tan x dx, क्या हो जाएगा बताओ, e to the power l n sec x, तो एल एन सेक एक्स चलो लिख लेते हैं एक बार, एल एन सेक एक्स, ठीक है, ये आ गया। अब एल एन का बेस तो ई है, तो क्या आ जाएगा मॉड ऑफ सेक एक्स। अब एक बताओ एक्स इसमें लाई कर रहा है जीरो से पाई बाई थ्री में, तो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, और पॉजिटिव होगा तो क्या आ जाएगा ये सीधे क्या लिख सकते हैं अपन सेक एक्स।
चलो थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब ये क्या चल रहा है, ये कह रहा, कह रहा है अपने से इसका सॉल्यूशन है ना, सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या आ गया अपना, y into sec x, y into integrating factor equals to integration of integrating factor यानी कि sec x into q x यानी कि sin x। तो ये क्या बन जाएगा बताओ, sec x का उल्टा cos x, sin upon cos क्या बन गया tan, again it will be ln sec x plus c, ठीक है, y into sec x, x किसमें लाई कर रहा है जीरो से पाई बाई थ्री में, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब किसकी वैल्यू पूछ रहा है आपसे पाई बाई फोर पर, तो पाई फोर वैल्यू निकाल दो, तो बताओ सेक पाई बाई फोर कितना हो जाएगा, रूट टू, ये कितना हो गया root two equal plus c plus c, ठीक है। अच्छा वाई जीरो की वैल्यू क्या रखी थी अपने को, जीरो गिवन थी, तो यहाँ से पहले सी की वैल्यू निकाल लें अपन, चलो सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। वाई जीरो की वैल्यू जीरो है तो ये तो कंप्लीट हो गया जीरो, सेक जीरो की वैल्यू वन, लॉग वन की वैल्यू अगेन जीरो, अच्छा सी की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है, तो ये तो क्या हो जाएगा अपना जीरो हो गया। अब निकाल लेना, इसे कर लेना सॉल्व, आगे आराम से कर लोगे, one upon root two L N root two, root two को लिख देना टू की पावर हाफ, हाफ आगे आगे आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है, option number one upon two root two, यानी कि ऑप्शन नंबर टू सही है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, solution of differential equation x square y square plus y d x plus this. तो एक काम करते हैं, पहले तो इसको मल्टीप्लाई कर लो आप, क्या बन जाएगा देखो x square y square into d x plus y d x plus two x cube y into d y minus x d y बराबर जीरो, ठीक है। अब आप देखो वाई डी एक्स और एक्स डी वाई इसका पेयर बन गया, तो क्या हो जाएगा x square y square d x plus two x cube y d y plus y d x minus x d y equals to zero. Y d x minus x d y बन रहा है, इधर ये है एक्स स्क्वायर से आप डिवाइड कर दो पूरे को, तो y square d x plus two x y d y plus क्या आ गया y d x minus x d y upon में क्या आ गया x square equals to zero, ठीक है। अब एक काम करते हैं, आप ध्यान से देखो, आप यहां पर तो क्या आ रहा है वाई स्क्वायर डी एक्स और यहाँ क्या आ रहा है two x y into d y, यानी कि वाई स्क्वायर डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन करेंगे क्या आ जाएगा two y into d y और एक्स का डिफरेंशिएशन वन, तो y square as it is. तो ये तो जो डेरिवेटिव ये किसका बन गया, ये डेरिवेटिव डिफरेंशियल बन गया किसका, एक्स इंटू वाई स्क्वायर का। अब मैं बात करता हूं इसकी, तो यहाँ पे क्या आ रहा है वाई डी एक्स यानी कि वाई इंटू एक्स का derivative differential d x minus x into d y, इसका मतलब क्या हो गया, इसमें से मैं माइनस साइन यदि कॉमन ले लूं तो काम बन जाएगा, तो क्या बन जाएगा एक्स इंटू ऊपर वाला माइनस नीचे वाले का डिफरेंशिएशन, तो क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा x d y minus y d x upon में एक्स स्क्वायर। अब सही है ना, अब देखो नीचे एक्स, नीचे क्या एक्स स्क्वायर है तो नीचे तो एक्स आ जाएगा और वाई का डिफरेंशियल क्या हो गया dy, तो x into d y minus y into d x, तो कुल मिला के क्या आ गया ये अपना, इसको लिख सकते हैं अपन डिफरेंशियल ऑफ किसका वाई अपॉन एक्स।
ठीक है, अब बस कुछ नहीं करना, समझ गए होगे आप लोग। अब इसको इंटीग्रल निकालना है तो क्या करोगे, इंटीग्रेट करोगे तो क्या आ जाएगा, x y square minus y upon x equal to c. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा अपना, x y square minus y upon x minus y upon x, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। तो ये आपको थोड़ा सा डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट बनानी आनी चाहिए। ठीक है, चलते हैं आगे next question number thirteen, the solution of the equation this one. ये भी क्वेश्चन बिल्कुल बेहतरीन है, बिल्कुल वैसे ही क्या करना है आपको, देखो ध्यान से, कुछ नहीं करना, two x y into d x plus x square y into d x plus y cube upon three into d x plus का है x square d y plus y square d y बराबर में क्या है, जीरो। तो एक काम करते हैं, देखो सबसे पहले आप क्या जो ऑप्शन है उसमें क्या आ रहा है, ई की पावर एक्स आ रहा है, तो आप थ्रू आउट द इक्वेशन क्या कर दो, ई की पावर एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो ये आपको ई की पावर एक्स से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, तो डायरेक्ट लिख दिया है, थोड़ा समझने की कोशिश करें, ई की पावर एक्स से मैंने through out the equation multiply कर दिया ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब सुनो मेरी बात, अब आपको क्या देखना है कि एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन कौन सी बन सकती है ना। तो बताओ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कहां गया, ये रहा। अब ये बताओ कौन सा डिफरेंशियल बन रहा है, तो आप देखो ध्यान से, ई की power x into y square, ये वाला पार्ट देखो आप, और यहां पर क्या है वाई क्यूब इंटू ई की पावर एक्स, ठीक है। इन दोनों को देखो ध्यान से आप, क्या ये डिफरेंशियल बना हुआ है किसका, ई की power x into y cube upon three का। क्यों, क्योंकि जब वाई क्यूब को मैं डिफरेंशिएट करूंगा तो थ्री आगे आएगा, थ्री थ्री कैंसिल आउट, क्या बचेगा वाई स्क्वायर। तो यहाँ पे वाई स्क्वायर है, तो ई की power x into y square into d y, ये और ये, ये दोनों चले गए इसमें। अब कौन सा बच गया बताओ, एक दो और ये तीन। अब इसको आप ध्यान से देखो किसका बन रहा है, तो यहाँ पे टू आगे आ रहा है, इसका मतलब किसी का स्क्वायर रहा होगा, किसका स्क्वायर रहा होगा, ये रहा एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स रहना है सब जगह, इंटू वाई, वाई का क्या हो जाएगा डी वाई, किस वाले में, इसमें हो गया, ठीक है। तो ये जो कन्वर्ट हो गया किसमें हो गया, differential of x square y और ई की पावर एक्स का, तो ई की पावर एक्स है तो बीच वाले का हो गया, इसका मतलब एग्जैक्ट, ठीक है। प्लस इक्वल्स टू क्या चल रहा है अपना जीरो, तो क्या आ गया अपना बताओ answer, e to the power x x square y plus e to the power x y cube upon three, आ गया उसने, तो इक्वल्स टू सी, ये आ गया इसका डिफरेंशियल। तो क्या आ जाएगा बताओ एक सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन आ गया एक्स स्क्वायर ई की power x y, x square e की पावर एक्स वाई, कौन सा वाला है, एक्स स्क्वायर ई की पावर वाई, ई की पावर एक्स वाई, ये भी बन रहा है, ठीक है, बीच में प्लस आ रहा है तो इसका मतलब ये वाला होगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलें आगे, चलो next question number fourteen, the solution of the differential equation this. सबसे पहले क्या करोगे बताओ, एक्सपेंड कर लें, एक्स वाई की power four plus y d x into minus का एक्स डी वाई, इसको भी करें वैसे ही, ये चलो इसको तरीक इसको अलग से कर लेते हैं ना। तो इसको क्या करो आप, एक काम कर लेते हैं अपन, सबसे पहले तो इसको कन्वर्ट कर लो किसमें, स्टैंडर्ड फॉर्म में। कैसे, एक्स वाई की पावर फोर प्लस वाई, इसको वहां ले गए तो क्या बन जाएगा एक्स डी वाई और नीचे डी एक्स, ये आ गया। एक्स से डिवाइड कर देते हैं पूरे को तो क्या बन गया D Y upon D X, इसको वहां ले चलें, माइनस का one upon x into y और एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया तो क्या बच गया वाई की पावर फोर। अब ये देखो ध्यान से, बर्नौली इक्वेशन याद आ रहा है, तो क्या था, जब भी अपने पास लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं है ना, बर्नौली इक्वेशन नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, इसको एलडीई यानी कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट कर सकते हो by dividing maximum power of y जो भी है ना। तो क्या हो जाएगा, y की पावर n से अपने डिवाइड किया यानी कि फोर से, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे वन अपॉन वाई की power four, sorry four d y upon d x minus one upon x, यहाँ पे क्या आ जाएगा वन अपॉन में वाई क्यूब आ गया, इक्वल्स टू कितना हो गया वन। तो क्यू एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो बताओ क्या करा जाए, वन अपॉन वाई की पावर फोर है और यहाँ पे क्या है वन अपॉन वाई क्यूब क्या माइनस, तो minus one upon y cube, y cube को क्या कर दो आप टी पुट कर दो, तो क्या बन जाएगा यहाँ से प्लस का थ्री अपॉन वाई की power four d y upon d x equal to d t upon d x, सही है। तो क्या हो जाएगा बताओ, ये आ गया अपना one upon three d t upon d x. अब पूरा करने की जरूरत नहीं है क्वेश्चन को, है ना, आप कर सकते हो आराम से। वन अपॉन एक्स इंटू क्या हो गया t equals to one, three से मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे ये थ्री जो है वो यहाँ चला जाएगा थ्री, और ये थ्री यहाँ जाएगा, थ्री हट गया, तो क्या बन गया d t upon d x plus three upon x into t plus three. तो ये हो गया आपका पी एक्स और ये हो गया आपका क्यू एक्स। क्लियर है? तो क्या निकालोगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर, बताओ इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आ जाएगा, e to the power integration of this, तो थ्री अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा three l n x, l n x के ऊपर थ्री चला जाएगा तो एक्स क्यूब बचेगा, तो क्या बचेगा एक्स क्यूब, तो एल एन एक्स क्यूब आ जाएगा। तो कुल मिला के क्या आ जाएगा इसका I F x cube आ जाएगा, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया एक्स क्यूब, तो उसका सॉल्यूशन निकाल दो, क्या हो जाएगा टी इंटू, यहाँ पे टी है ना variable, dependent variable, t into x cube equals to integration of x cube into three, क्या था q x three into d x. तो कर लोगे इसको सॉल्व आगे, अब कर लोगे आराम से, है ना। चलें आगे next question number fifteen, the solution of differential equation dy upon dx plus sine of this. एक काम करेंगे सबसे पहले इक्वेशन रिड्यूसिबल टू है ना, या सिंपल सा काम करते हो, है ना, सिंपल सा काम करो आप, x plus y upon two x minus y upon two, ये साइन, ये साइन, ये भी साइन, अच्छा दोनों साइन में कोई दिक्कत नहीं है, आप इस पूरे को उठा के वहां ले जाओ तो क्या बन जाएगा बताओ, dy upon D x है ना, वेरिएबल सेपरेबल सेपरेबल से हो जाएगा बड़े आराम से, देखो करके देख लेते हैं जो भी है, sine of x minus y upon two minus sine of x plus y upon two, लगाओ sine C minus sine D क्या होता है, बिल्कुल ट्रिग्नोमेट्री बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए सारे फॉर्मूले आपको, ठीक है। तो sine C minus sine D होता है two cos C plus D by two, तो C plus D by two करोगे तो y by two, y upon two से वाई अपॉन टू कट जाएगा, तो एक्स हो जाएगा, एक्स अपॉन टू आ गया। Sine C minus D upon two, तो माइनस का वाई अपॉन टू आ जाएगा, तो माइनस का वाई अपॉन टू आ गया, माइनस साइन बाहर आ जाएगा। तो अब आराम से ये वेरिएबल सेपरेबल से क्वेश्चन हो सकता है। तो क्या हो जाएगा बताओ, डी वाई के पास ले आओ किसको, साइन को, तो उल्टा होके क्या बन जाएगा ये कोसेक वाई अपॉन टू, कोई दिक्कत नहीं है इसमें समझने में, है ना। साइन नीचे आएगा, साइन का उल्टा कोसेक, इधर जाके क्या हो जाएगा, ये तो ऊपर ही है, तो cos x by two into d x, minus sign को यहीं रख लेते हैं, माइनस टू को, अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो आप, आंसर आ जाएगा आपका। इसमें लगा देना एल एन क्या, टेन एक्स बाई टू, यानी कि टेन वाई अपॉन फोर हो जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा टू, अच्छा वाई अपॉन टू है ना, तो क्या हो रहेगा डिवाइड बाय हाफ, यानी कि टू से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, डिवाइड बाय हाफ तो क्या हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पर क्या आ गया बताना जरा, कॉस का इंटीग्रेशन क्या हो गया साइन, तो ये हो गया sine x by two, half से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सही है, प्लस सी, तो टू तो कैंसिल आउट हो गया, क्या आंसर आ जाएगा बताओ, देख लें ऑप्शन मैच कर लें। L N tan pi by four y upon four equals to minus का two sine x by two plus c, ये ऑप्शन आ रहा है मेरे ख्याल से, है ना, चेक कर लेंगे आप आराम से। अच्छा एक ही क्वेश्चन में है, है ना, टेन वाई अपॉन फोर, तो कोई दिक्कत ही नहीं है एक ही ऑप्शन में, तो चलें आगे। चलो next question number sixteen, the integrating factor of the linear differential equation this. आसान है, बेहद आसान question, d y upon d x plus p x into y और ये क्या हो गया क्यू एक्स। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है तो क्या करोगे बताओ, e to the power integration of p x d x, तो पी एक्स क्या है अपना x upon x square minus one d x, तो क्या हो जाएगा ई टू दी पावर, इस यहाँ पे आप क्या करो टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, तो क्या बन गया ऊपर वाला नीचे वाला डेरिवेटिव, तो f x f dash x upon f x, क्या याद किया हुआ है आपने सीधे सीधे एल एन जो भी है नीचे एफ एक्स है ना, तो क्या हो जाएगा one by two L N mod of x square minus one, ठीक है। तो वन बाई टू ऊपर चला जाएगा तो लॉग का साइन हट जाएगा, तो क्या बच गया एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर हाफ। अब देखो पावर हाफ आ रही है तो इसका मतलब अंडर रूट आ गया है ना, अंडर रूट आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, अब बस यहाँ पर गलती हुई होगी आपसे, हो सकता है, तो आप ध्यान रखो यहाँ पे जो ये इंटरवल दे रखा है वो क्या दे रखा है माइनस वन से प्लस वन दे रखा है, तो माइनस वन से प्लस वन यदि डोमेन इसका एक्स का वैल्यू एक्स का रेंज है माइनस वन से प्लस वन, इसका मतलब क्या हो गया जब ये रूट मोड हटाएंगे अपन तो कैसा खुलेगा नेगेटिव, यानी कि अंडर रूट ऑफ क्या बन जाएगा one minus x square, mod कैसा खुलेगा नेगेटिव खुलेगा, सही है ना, माइनस वन से प्लस वन के बीच में। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है, the solution of, the solution of differential equation two x square y into d y upon d x बराबर ये। चलो एक काम करो, बहुत ही छोटा सा प्यारा सा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को क्या रख दो आप, टी, टी रख दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बताओ, two x y square plus x square into two y into d y upon d x equal to कितना हो गया, d t upon d x. Clear. अब ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, टू एक्स वाई स्क्वायर। तो एक काम करो, ये जो पार्ट है टू एक्स वाई स्क्वायर इसको लेफ्ट में ले जाओ यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा two x y square plus two x square y into d y upon d x. तो इस कंप्लीट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, d t upon d x. तो इसको मैं लिख सकता हूँ d t upon d x बराबर क्या बच गया यहाँ पे, tan x square y square, तो ये क्या बन गया टेन टी। अब कर लोगे आराम से, टेन इधर आ जाएगा नीचे, तो क्या बन जाएगा ये बताओ, integration of cot t d t बराबर इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स। तो वन का इंटीग्रेशन तो एक्स हो जाएगा, कॉट टी का एल एन साइन एक्स। कर लोगे आराम से, कर लोगे है ना, क्या आ जाएगा ये तो आ गया l n of sine t, यहां पर आ गया एक्स प्लस सी, ठीक है। तो टी की वैल्यू क्या रखी थी अपने, टी रखा था एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को, तो क्या हो गया ये sine of x square y square, और ये चला गया ई की पावर में, तो ई की पावर एक्स प्लस सी। और अपने को गिवन भी है वाई वन की value under root pi upon two, तो एक्स की वैल्यू वन पर वाई की वैल्यू ये आएगी, तो उसको रख के आप आराम से सी की वैल्यू निकाल लेंगे, सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कौन सा ऑप्शन आएगा देख लेंगे, sine x square y square सब में आ रहा है क्या, चलो चेक कर लेना है ना। तो चलो मैं कर दूं क्या, एक्स की वैल्यू वन रखो इसमें, तो एक्स की वैल्यू वन पे वाई की वैल्यू कितनी आ रही है, under root pi by two, under root pi by two का स्क्वायर कितना हो गया पाई बाई टू, तो साइन पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होगी वन, साइन पाई बाई टू की वैल्यू होगी वन, और एक्स की वैल्यू रखी हमने वन, तो कितना आ जाएगा ये, ये आ गया तुम्हारा e to the power zero, तो सी की वैल्यू आ गई माइनस वन, सी की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी, तो ई की पावर एक्स माइनस वन आ जाएगा इसका मतलब। चलो चेक कर लेना आराम से, है ना, चेक कर लेना ढंग से, है ना, क्या आ रहा है, थर्ड ऑप्शन आएगा शायद, है ना, देख लेंगे, करें चलें आगे। चलो next eighteenth question, solution of differential equation x into sine y upon x into d y बराबर ऐसा ऐसा। एक काम करो, पहले तो आप x से डिवाइड कर दो और इसको इधर ले आओ, तो d y upon d x into sine y upon x equals to y upon x into sine y upon x minus one. Clearly अपने को दिख रहा है होमोजेनियस इक्वेशन है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, जिसकी डिग्री कितनी है अपनी जीरो। तो एक काम करो, y बराबर रख दो आप vx, और सबको पता है ना कि dy upon dx convert हो जाएगा किसमें, यदि आपने पढ़ाई करी है तो आपको पता है ये चीज है ना कि v plus x into d v upon d x है ना, इतना आपको करने की जरूरत नहीं है कि आप प्रोडक्ट रूल लगा रहे हो, है ना, है ना। अब अपने पास इतना टाइम नहीं है कि इतना सब समझें अपन। तो dy upon D x बराबर क्या हो गया, v plus x into d v upon d x, इस वैल्यू को उठा के रख दो तो क्या हो जाएगा बताओ, sine v into d v upon d x into x plus v equals to में क्या आ गया बताना जरा, देखो v into sine v minus one, तो इसको सॉल्व कर लो आराम से, है ना। क्या आ रहा है देखो, ये हो गया साइन v इंटू we, ये भी sine v into into v, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा v वाला पार्ट, तो माइनस वन बच गया और इधर क्या बच गया x sine v d v upon d x बराबर माइनस वन। तो एक काम करो, x को x डी एक्स के पास और v को डी वी के पास, यानी कि आपके पास आंसर आ चुका है साइन v डी वी बराबर one upon x d x, ठीक है। माइनस साइन को यहाँ रख लेते हैं, तो साइन v का differentiation integration minus cos v, minus minus plus हो जाएगा, तो ये आ गया आपका cos v equal to L N x plus c. कर लोगे सॉल्व आगे, cos v यानी कि cos y upon x L N x plus c, option number second आएगा, है ना। देख लेना से आप चेक कर लेना, है ना। चलो बाकी आंसर की में गलती नहीं है ना, आंसर की भी जब गलत होगी तो आपको पहले बता दिया जाता है, उसमें कोई भी जो भी मैथ्स की आपकी कॉपी चेक हो रही है ना, जो, जो भी आपकी आंसर की चेक होती है वो करेक्टेड है ना, एकदम कोई दिक्कत नहीं है उसमें। कहीं भी डाउट आता है तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि यहाँ पर एक आपको हो सकता है गलत की में मतलब आंसर आपको गलत मिल गया हो की में, है ना। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 में क्या कह रहा है, solution of differential equation this. अच्छा ये तो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, the differential equation of the family of curves this. तो डिफरेंशियल इक्वेशन निकालनी है तो पहले देखो c कांस्टेंट आ रहा है तो c की वैल्यू निकाल के पुट कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करोगे बताओ, two y y dash equal to कितना हो गया टू, तो यहाँ से c की वैल्यू कितनी आ रही है, टू से टू कैंसिल आउट कर दो, वन अपॉन में वाई वाई डैश, c की वैल्यू पुट करो इसमें इक्वेशन में, तो क्या आ रहा है one upon y y dash into y square बराबर two x plus one upon y y dash. Solve कर लोगे आराम से, two x into y y dash वाला आंसर है अपना, है ना। वाई वाई डैश से मल्टीप्लाई कर दो तो two x into y y dash plus में वन और इधर वाई स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन सही है बताओ जरा, y square equals to two y into, ये नहीं है, y square equal to two x y into y dash plus one, इसका मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, the general solution of the equation this one. देखो क्या करेंगे, एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन से भी कर सकते हो और नॉर्मल भी कर सकते हो। चलो करते हैं। सबसे पहले एक्स से डिवाइड कर दो आप, तो क्या मिल गया आपको d y upon d x plus one upon x into y equals to y square x square into cos x, ठीक है। अब देखो ध्यान से, वाई, अब आपके पास क्या दिख रही है आपको ये बर्नौलीज इक्वेशन, तो आप वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दो तो क्या बनेगा, वन अपॉन में y square d y upon d x plus one upon x और ये हो गया one upon y equal to क्या बच गया एक्स स्क्वायर कॉस एक्स। अब आ गया है फॉर्मेट किसमें, एल डी में कन्वर्ट होने जा रहे हैं ना, रिड्यूस करने जा रहे हैं। तो क्या करेंगे बताओ, वन अपॉन वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, minus one upon y square. तो अब एक काम करो, यहाँ माइनस लगाकर और यहाँ पे माइनस लगा दूं मैं, तो इसका डेरिवेटिव बन गया कंप्लीटली है। तो माइनस वन अपॉन वाई को आप रख दो इसमें टी, तो माइ प्लस का one upon y square into d y upon d x क्या बन जाएगा बताओ, d t upon d x बन जाएगा, ठीक है। तो लिख दो यहाँ पे d t upon d x Minus one upon x into t बराबर x square into cos x. बताओ इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लें अपन, क्या आएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर बताओ, I F तो आ गया इसका e to the power integration of minus का one upon x d x, one upon x का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स होता है, तो लॉग एक्स होगा तो माइनस साइन ऊपर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा ये ई की पावर माइनस का एल एन एक्स, तो ये बन गया वन अपॉन एक्स। क्या बन गया ये वन अपॉन एक्स, समझ गए ना कैसे, माइनस साइन तो ऊपर चला गया और लॉग का बेस कितना है यहाँ पर ई है, तो एल एन का बेस ई है और ई, तो एल एन का बेस ही ई होता है ना, ध्यान रखो हमेशा, तो एक्स का क्या हो गया वन अपॉन एक्स। तो ये तो हो गया इंटीग्रेटिंग फैक्टर। अब अपना सॉल्यूशन निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगा बताओ, integrating factor into t equals to integration of integrating factor into q x, q x कितना था यहाँ पर x square cos x d x. अब एक तो एक्स कट गया और टी की वैल्यू क्या रखी थी अपन ने बताओ, टी की वैल्यू इसमें अपन ने रखी थी माइनस वन अपॉन वाई, तो माइनस वन अपॉन वाई रख दो तो माइनस का वन अपॉन एक्स वाई बराबर इंटीग्रेशन करना है अपने को एक्स इंटू कॉस एक्स का। तो देखो ये फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन, तो कर लोगे इसको आप आराम से, है ना, इंटीग्रेट करना है, आंसर आ जाएगा। चलें आगे, जो भी ऑप्शन आ रहा है चेक कर लेंगे आराम से, है ना, ऑप्शन सही है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। Question number 21, the equation of the curve satisfying the differential equation this, इनमें से जो है ना नन ऑफ these, तो इनमें से जो क्वेश्चन अपना क्या है ऑप्शन है वो बताना है कौन सा सही होगा, तो कर लेते हैं सॉल्व। पहले आप इसको एक्सपेंड कर लो, तो x into d y upon d x आ गया, माइनस का y into d y upon d x आ गया, माइनस का x बराबर जीरो, और यहाँ पर क्या आ जाएगा y into d y upon d x का होल स्क्वायर। तो आप क्या कर लो, फैक्टराइज कर लो इसको, है ना, यहाँ से क्या कॉमन आ गया बताओ, बोलो, इन दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, पहले y into d y upon d x common आ जाएगा, तो y into d y upon d x common ले लिया, और इनमें से क्या कॉमन आएगा x, तो क्या हो जाएगा प्लस का x। दूसरी फैक्टर में क्या आएगा बताओ, क्या बचा था अभी, d y upon d x minus one बचा था, तो d y upon d x minus one बचेगा, इक्वल्स टू जीरो। तो दो फैक्टर आ गए, दोनों को कर लेते हैं सॉल्व। तो यहाँ से तो क्या मिल रहा है बताओ, यहाँ से मिल रहा है y d y equal to आएगा माइनस का एक्स डी एक्स, और दूसरा यहाँ से क्या आ जाएगा बताओ, डी वाई बराबर डी एक्स। तो यहाँ से तो आ गया y बराबर एक्स प्लस सी, और यहाँ से क्या आ रहा है बताओ, यहाँ से आ जाएगा y square upon two equals to minus का x square upon two plus c. तो ये तो रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसको सर्किल को, इसको पहले इधर लेके आ जाओगे आप, तो क्या बन जाएगा x square upon two plus y square upon two बराबर सी, यानी कि x square plus y square बराबर ए स्क्वायर वाला फॉर्मेट बन गया। ये तो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, सर्किल को, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, लाइन को। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा अपना, सर्किल, है ना, किसको रिप्रेजेंट करेगा, वृत्त को। चलते हैं आगे नेक्स्ट।
हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहना चाह रहा है, the general solution of the equation this. क्या करेंगे देखो, सबसे पहले तो x और y इन दोनों के साथ dy upon dx है, तो पहले तो एक काम करो dx upon dy से मल्टीप्लाई कर दो, तो one plus y square into dx upon dy plus में क्या बच गया x minus ई की power tan inverse y equals to zero, ठीक है, ये आ गया। अब एक काम करते हैं, माइनस था ना, यस। अब एक काम करो, वन प्लस वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दो, तो ये L D E linear differential equation में कन्वर्ट हो गई है। देखो आप ध्यान से, x into one upon one plus y square और ये उधर ले चला जाएगा तो क्या बन जाएगा e की पावर टेन इनवर्स वाई अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर। हो गया सॉल्व, क्वेश्चन खत्म। ये तो क्या हो गया आपका पी वाई, ये क्या बन गया आपका पूरा क्यू वाई, सही है। तो पहले क्या करोगे आप, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालोगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, e की पावर इंटीग्रेशन ऑफ, बताओ इसका derivative one upon one plus y square का इंटीग्रेशन क्या होगा बताओ, टेन इनवर्स वाई हो जाएगा। तो e की पावर तो आ गया टेन इनवर्स वाई आ गया। तो अब सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना है, क्या हो जाएगा बताओ, I F यानी कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर इनटू एक्स, तो एक्स इंटू क्या हो गया e की पावर टेन इनवर्स वाई बराबर इंटीग्रेशन ऑफ क्या हो जाएगा, integrating factor into Q y. तो क्यू वाई क्या है अपने पास, e की पावर टेन इनवर्स वाई है अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर है और इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आएगा e की power tan inverse y d y, ठीक है। तो कुछ मत करो आप, टेन इनवर्स वाई का डेरिवेटिव नीचे बैठा हुआ है तो टेन इनवर्स वाई को क्या रख दो आप टी, तो इसको टी रखोगे तो क्या बन जाएगा, ये पूरा dt बन जाएगा dy upon में ये, तो ये कुल मिला के कुछ ऐसा नजर आएगा आपको। e की पावर टेन इनवर्स वाई का क्या बन गया होल स्क्वायर, तो उसका क्या हो जाएगा बताओ, e की power tan inverse y two tan inverse y है ना, अपॉन में क्या हो गया one plus y square d y. मैंने बोला टेन इनवर्स वाई को रख दो आप टी, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर e की power two tan inverse y upon में टू, सही है। ये इसका क्या आ गया इंटीग्रल आ गया, तो e की power two of this equals to x into e की पावर टेन इनवर्स वाई। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है बताओ, टू को वहां ले जाओ तो टू एक्स इंटू ई की power tan inverse x tan inverse y two into x पहला ऑप्शन में आ रहा है, चेक कर लें और आगे भी e की पावर टू टेन इनवर्स वाई सही है, है ना। तो ये चीज आप देख लेना है ना, टेन इनवर्स वाई को आप रखोगे टी तो ये क्या बन जाएगा आपका dt, तो e की पावर टू टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा e की power two t upon two, है ना, इसलिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, हमें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है, the differential equation of the curves ये। तो एक बात बताओ पहले तो क्या देखा अपने इक्वेशन जो दे रखी है उसमें कितने अननोन है, ए और बी दो अननोन है, तो करते हैं डिफरेंशिएट शुरू करते हैं। सबसे पहली बात क्या हो गया, वाई डैश बराबर क्या आ जाएगा बताओ, ए इंटू एक्स का differentiation one into cos of one upon x plus b minus a x into cos का डिफरेंशिएशन माइनस साइन हो गया, समझ गए ना, इसलिए माइनस लगा दिया मैंने, sine of one upon x plus b. अब वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ये आ गया। अब एक काम करते हैं, देखो यहाँ पे जो ए एक्स कॉस एक्स है, है ना, तो a into x cos of this, तो मैंने क्या किया, इसको एक्स से कर दिया मल्टीप्लाई और एक्स से कर दिया डिवाइड। अब ये कन्वर्ट हो गया किसमें, a into x into cos of this, ये कन्वर्ट हो जाएगा वाई में, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, वाई डैश बराबर वाई अपॉन एक्स माइनस, यहाँ पे एक एक्स एक एक्स कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, तो क्या बच गया, a upon x into sine of one upon x plus b, ठीक है। अब एक्स का एलसीएम लेके आप यहां ले जाओ, तो क्या हो गया, एक्स वाई डैश बराबर y minus a into sine of one upon x plus b आ गया। अब एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट कर दो आप, तो x into y double dash plus x का वन इंटू वाई डैश बराबर वाई का वाई डैश माइनस ए तो ए ही रहेगा, कांस्टेंट है, साइन का differentiation cos one upon x plus b. अब बताओ वन अपॉन एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर, तो माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब बताओ फिर से यहाँ पे कॉस आ गया, तो इसको आप क्या कर लो, एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, फिर से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें आपका, x cos of this, y upon a बन जाएगा, क्या बन जाएगा, वाई अपॉन ए। तो मैं एक बार और इसको लिख देता हूं, x y double dash plus y dash बराबर, अच्छा ये वाई डैश वाई डैश काट दो आप, है ना, जरूरत ही नहीं है तो, तो क्या बचेगा इक्वल टू में माइनस का माइनस माइनस प्लस, तो ए अपॉन एक्स स्क्वायर बच गया, a upon x square into में क्या है, cos of one upon x plus b, ठीक है। अब एक काम करो आप, इसको मैंने अभी बोला था एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, तो ऊपर वाला तो क्या बन गया, वाई बन गया, तो आपके सामने क्या आ गया, x into y double dash बराबर माइनस माइनस प्लस हो गया था, तो ये प्लस लगा दूं इसमें मैं, तो कितना हो गया ये वाई अपॉन में एक्स क्यूब। तो अब ऑप्शन चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन आएगा, तो ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है देखो जरा, एक्स की पावर फोर बन गया ये, एक्स की power four into y double dash, और ये आ रहा है प्लस का वाई, और यहाँ पर क्या है, अच्छा एक्स की पावर फोर किसी में आ नहीं रहा, तो साइन चेक कर लो एक बार, कुछ गलती हुई है क्या, ये माइनस माइनस हो गया प्लस ए अपॉन एक्स हो गया, और a x into cos of this minus minus हो गया प्लस, वहां जाके हो जाएगा माइनस। तो कैलकुलेशन वाला पार्ट है, चेक कर लेते हैं, कोई मिस्टेक हो गई होगी गलती से। A cos of this, cos का डिफरेंस हो गया माइनस साइन, साइन का अगेन कॉस हो जाएगा, और वन अपॉन एक्स हो जाएगा माइनस का one upon x square, minus minus हो गया प्लस, ठीक है। साइन में गलती कहीं नजर नहीं आ रही, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो इसका मतलब हो गया वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो एक्स से आप मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो वाई अपॉन में एक्स आ रहा है, इसका मतलब माइनस वाई आएगा, x y double dash x और four y double dash plus y, plus की जगह यहाँ माइनस आना चाहिए ना, प्लस की जगह यहाँ पर माइनस आना चाहिए, तो तब ये सही होगा, ठीक है। तो माइनस आएगा यहाँ पर, है ना, गलती हो गई है शायद इसमें ये। चलो अगले क्वेश्चन चलते हैं। हाँ देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, the differential equation of all the circle touching x axis at origin. तो आपको पता है कि ओरिजिन टच करने वाली सर्कल की जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है अपनी, उनका जो सेंटर होता है वो किस पे होता है, वाई एक्सिस पे होगा। तो जीरो कॉमा ए मान लिया सेंटर, तो क्या इक्वेशन बनेगी, x square plus y minus a का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर आ जाएगा। आप इसको थोड़ा एक्सपेंड कर लो, क्या आ जाएगा, x square plus y square minus का टू ए वाई बराबर में क्या आ जाएगा जीरो, ए स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। अब ए को पहले आप अलग कर दो और उसके बाद इसको डिफरेंशिएट कर लेंगे, तो क्या आ जाएगा x square plus y square बराबर टू ए वाई आ गया। तो टू ए की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, x square plus y square upon y बराबर टू ए। इसमें आप क्वोशेंट रूल लगा दो, तो ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, ठीक है, two y y dash into नीचे वाला माइनस नीचे वाले का डिफरेंशिएशन इंटू ऊपर वाला इक्वल टू क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, नीचे वाले का होल स्क्वायर होके वहां चला जाएगा जीरो में। तो क्या आ गया इसमें, वाई डैश कॉमन ले लो आप, तो वाई डैश कॉमन लोगे तो क्या आ गया देखो, ये two y square minus x square minus y square, ठीक है, और प्लस में क्या बच गया टू एक्स वाई बराबर जीरो, ठीक है। तो y square y square cancel out हो जाएगा एक, तो क्या बचेगा y square minus x square, तो आपके पास आ गया y square minus x square plus का टू एक्स वाई बराबर जीरो। तो आंसर कौन सा आ जाएगा बताओ, y square minus x square into y dash, अच्छा x square minus y square आ रहा है, एक ही बात है, कोई बात नहीं, इक्वल टू में टू एक्स वाई है, तो ऑप्शन नंबर इसका मतलब सेकंड सही होगा। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 पर चलते हैं। Solution of the differential equation this, देखो क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करो आप इसको फैक्टराइज कर लो, है ना। तो dy upon d x equal to क्या हो गया अपने पास, एक तो है वन प्लस एक्स और इसमें से क्या कॉमन आ रहा है वाई स्क्वायर, तो इसमें भी क्या बच गया वन प्लस एक्स बचेगा, ठीक है। तो वन प्लस एक्स कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा one plus y square equal to में क्या है dy upon d x. अब इसमें आप लगा दो variable separable, one plus y square को यहाँ ले आओ तो ये क्या बन जाएगा tan inverse y equal to one plus x के साथ क्या है डी एक्स, तो यहाँ क्या आ जाएगा x plus x square by two. कर लोगे ये वाला काम आराम से, प्लस सी। अब बताओ क्या करना है अब आपको, वाई जीरो पे क्या है जीरो है, तो एक्स की वैल्यू जीरो पे वाई की वैल्यू क्या आ रही है जीरो, तो सी की वैल्यू क्या आ जाएगी बताओ, जीरो आ जाएगी, जीरो जीरो और ये भी जीरो, तो सी की वैल्यू क्या आ गई जीरो, सी की वैल्यू जीरो आ गई, तो ये क्या पूछ रहा है आपसे, डिफरेंशियल के सॉल्यूशन पूछ रहा था नॉर्मल, तो सॉल्यूशन क्या आ गया अपना, सीधी सीधी लिख सकते हैं अपन, y equals to tan of x plus x square by two, ठीक है, x plus x square by two, इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट होगा, सही है, चेक कर लेंगे आराम से। चलो next integer type question, if order and degree of differential equation whose general solution is this. तो एक काम करो बेटा, क्या करोगे, इसमें आप x की जगह रख दो आप tan theta और y की जगह रख दो tan phi, ठीक है। तो क्या आ जाएगा बताओ, वन प्लस टेन स्क्वायर क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर, तो ये तो आ गया सेक थीटा, ये क्या आ जाएगा बताओ, सेक फाई बराबर, यहाँ पे क्या आ जाएगा ए के साथ, ए के साथ आ जाएगा यहाँ पर टेन थीटा इंटू, बोलो क्या आ जाएगा, सेक फाई प्लस नहीं माइनस, अगला वाला क्या हो जाएगा वाई की जगह टेन फाई और यहाँ आ जाएगा सेक थीटा, सही है, ये आ गया। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा, बताओ क्या लिखें अपन, एक काम करते हैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, तो ये मेरे ख्याल से आ रहा है one upon cos one upon sine, one upon cos phi, one upon cos theta one upon cos phi, तो ये आ जाएगा cos theta plus cos phi. तो देखो एलसीएम लेके जब सॉल्व करोगे ना, यहाँ भी नीचे क्या आएगा कॉस थीटा कॉस फाई आ रहा है ना, तो यहाँ तो बन गया sine theta sine sine theta minus यहाँ पे आ जाएगा साइन फाई, सही है। इसको आप सिंप्लीफाई कर लो। अब क्या लगा कि cos C plus cos D क्या होता है, two cos C plus D by two cos C minus D by two, ठीक है। और उसमें भी लगा दो sine C minus sine D और उसको नीचे ले आओ इसके, तो sine C minus sine D क्या हो जाएगा, two cos C plus D by two, ठीक है, इंटू कॉस, अच्छा माइनस है तो यहाँ पे क्या जाएगा sine theta minus five point two, ये आ गया। इक्वल टू में क्या बच गया बताओ, ए, कॉस से कॉस कैंसिल आउट हो गया, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, कॉस अपॉन साइन क्या बन जाएगा बोलो, कॉट, तो ये आ गया आपके पास cot theta minus five upon two, equal to में क्या है ए। तो एक काम करो आप कॉट को वहां ले जाओ, तो क्या बन जाएगा ये, इसको मैं रब कर दूं थोड़ा सा, आ जाओ, तो theta minus five equal to क्या आ जाएगा बताओ, cot inverse A into two, तो ये क्या आ गया थीटा माइनस फाइव आ गया। अच्छा अब मैंने थीटा किसको पुट किया था, टेन को, आ, मैंने पुट किया था x बराबर टेन थीटा और y बराबर टेन फाइव, सही है। तो थीटा बराबर क्या आ जाएगा बताओ, टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ क्या आ जाएगा tan inverse y equal to two cot inverse A. Differentiate कर लेते हैं इसको, डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स का हो गया one upon one plus x square minus one upon one plus y square into क्या हो गया d y by d x equal to zero. तो बताओ d y upon d x कितना आ गया यहाँ से, d y upon d x आ गया आपका one plus y square upon one plus x square. तो क्लियर ही देख पा रहे हैं अपन इसकी ऑर्डर कितना है इसका वन और डिग्री भी कितनी आ रही है इसकी वन आ रही है। तो लेमडा और म्यू की वैल्यू आएगी वन वन, तो वन प्लस वन कितना होगा अपना टू, तो लेमडा प्लस म्यू का वैल्यू कितना आएगा बेटा टू आएगा इस केस में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, order of differential equation of family of lines concurrent at origin. इसका मतलब क्या हो गया, y बराबर mx। क्या हो गया इसका मतलब, y बराबर mx। तो कर दो इसको differentiate, dy upon dx बराबर क्या आ जाएगा बताओ, m इंटू एक्स का डिफरेंशिएशन वन, तो m की वैल्यू उठा के रख दो इसमें आप, तो y बराबर क्या आ गया, dy upon dx into x, जो कि अपने को क्या पता चल रहा है कि इसकी ऑर्डर क्या है, क्या पूछा था ऑर्डर, तो ऑर्डर कितना है, वन आ रहा है, फर्स्ट ऑर्डर की है ना, क्योंकि वैसे भी एक ही कांस्टेंट है तो एक ही आएगा है ना, तो ऑर्डर is one. चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number three, suppose that है मॉथ बॉल। देखो सबसे पहली बात तो ये होगी, जो मॉथ बॉल दे रखी है आपको, क्या कह रहा है वो, इसका जो वॉल्यूम है वो क्या है, एवोपरेट हो रहा है, और किस रेशियो में हो रहा है, rate of is evaporation at a rate of proportional to क्या, इंस्टेंटेनियस एरिया। उसका जो एरिया है, एरिया कौन सा होगा, मॉथ बॉल का मतलब क्या हो गया, एक स्फेरिकल बॉल है आपके पास, तो उसका जो एवोपरेशन है, तो जो वॉल्यूम उसका कम होता जा रहा है ना, वो किसके प्रोपोर्शनल है आपका, उसके सरफेस एरिया के। आपको पता है वॉल्यूम क्या होता है स्फीयर का, four upon three pi r cube, और सरफेस एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. अब जो रेट ऑफ चेंज है किसका, वॉल्यूम का, यानी कि डीवी अपॉन डी टी, तो डीवी अपॉन डी टी कितना आ जाएगा बताओ जरा, four upon three pi three r square into d r upon d t आ जाएगा। टाइम के रेस्पेक्ट में मैंने डिफरेंशिएट कर लिया इसको, तो डीवी अपॉन डी टी आ गया। अब ये किसके प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये किसके, ये है अपने एरिया के, तो एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब क्या हो गया, is proportional to area. Area कितना होता है बोलो, फोर पाई आर स्क्वायर. तो अब मैं क्या करता हूं, यहां से ये आ गया आपका थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया दोनों तरफ। अब देखो क्या हो जाएगा, four pi r square into d r upon d t. ऐसा करते हैं, प्रोपोर्शनल को हटा के एक इक्वल टू लगा देते हैं, k into four pi r square. अब देखो डिक्रीज हो रहा है ना वॉल्यूम, तो माइनस के लगा देते हैं ना, क्योंकि डिक्रीज हो रहा था। अब ये क्या कह रहा है आगे, if the diameter of the ball decreases from two centimetre to one centimetre in three months, तीन महीने में दो सेंटीमीटर से वन सेंटीमीटर हो जाता है, इसका क्या डायमीटर, इसका मतलब रेडियस क्या हो जाएगा बताओ, वन से हाफ हो जाएगा, है ना, डायमीटर का मुझे है ना, डायमीटर लिखा था ना, ये रहा डायमीटर, तो रेडियस क्या हो जाएगा उसका, डायमीटर टू से वन रह गया, तो रेडियस कितना रह गया, वन से हाफ, तो रेडियस क्या रह गया, रेडियस हो गया वन से हाफ, ठीक है। तो अब आ जाओ, देखो फोर पाई से तो फोर पाई कैंसिल आउट हो गया, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर हो गया, तो क्या बचा अपने पास, d r upon d t equal to minus k, तो इसको लिख सकता हूँ माइनस का के डी टी। तो क्या आ गया यहाँ से, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं अपन, तो आर बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से, माइनस का के टी प्लस सी। तो अपने पास जो इक्वेशन निकल के आई है वो आई है आर इक्वल टू माइनस का के टी प्लस सी। तो इसको मैं हटा दूं यहाँ से, R equal to minus K T plus C, ठीक है, ये आ गई। अब सुनो आगे क्या देखोगे, आगे देखो सुनो मेरी बात, आर की वैल्यू अब ये क्या कह रहा था आपसे, तीन महीने में क्या होता है, रेडियस वन से हाफ हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि अपन ये कह सकते हैं आर की जो वैल्यू है यहाँ पर, जब शुरुआत थी तो वहां पर रेडियस कितना था, टू सेंटीमीटर, रेडियस था अपना वन सेंटीमीटर, तो उसका मतलब टाइम जब जीरो है तो रेडियस कितना है वन सेंटीमीटर, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई बताओ, वन आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं इसमें, टाइम जीरो तो आर की वैल्यू वन, इसका मतलब सी की वैल्यू आ गई अपनी वन। और दूसरी बात, जब टाइम अपना कितना है थ्री मंथ्स, तो थ्री मंथ के केस में क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री के, तो ये हो गया माइनस का थ्री के, और सी की वैल्यू कितनी है अपने पास वन, और आर की वैल्यू कितनी होगी, रेडियस, रेडियस है अपना वन, रेडियस रह गया अपना हाफ, तो कितना आ गया यहां से के का वैल्यू, के का वैल्यू आ जाएगा माइनस हाफ, यानी कि माइनस माइनस कैंसिल हो गया तो वन अपॉन सिक्स, तो के की वैल्यू कितनी आ रही है वन अपॉन सिक्स आ गई। सही है, कर लोगे ना कैलकुलेशन, माइनस हाफ प्लस का वन अपॉन सिक्स, तो के की वैल्यू आ रही है वन अपॉन सिक्स। तो अपने पास जो इक्वेशन आई वो आ गई आर इक्वल टू, यहां लिख लें आर इक्वल टू आ गई माइनस के की वैल्यू आ रही है वन अपॉन सिक्स, तो minus one by six T plus C की वैल्यू वन, ये आ गया। अब वो कह रहा है कि रेडियस जीरो हो जाए, मतलब बॉल बिल्कुल खत्म हो जाए तो कितने महीने लगेंगे, तो आर की वैल्यू जीरो हो जानी चाहिए, तो उसमें टाइम कितना लगेगा बताओ, one upon six T plus one, तो वन को वहां ले जाओगे तो टी की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन, यानी कि सिक्स, तो टी की वैल्यू आ गई सिक्स, यानी छह महीने लगेंगे उसको पूरा खत्म होने में। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है कि dx upon D Y बराबर e की power y minus x, where y zero क्या दे रखा है अपने को जीरो। तो एक काम करो, पहले इसको आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके अच्छे से लिख लेते हैं, equals to e to the power y. तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, नजर आ रहा होगा आपको, तो पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लो, बताओ क्या हो जाएगा, e की power integration of one d x, तो क्या आ गया e की पावर, अच्छा y में y है डिपेंडेंट वेरिएबल तो dy आएगा, तो क्या आ गया e की पावर y आ गया। ये कौन आया इंटीग्रेटिंग फैक्टर। अब अपन क्या निकाल लेते हैं इसका सॉल्यूशन, तो क्या हो जाएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर इनटू क्या आ जाएगा बताओ, x equals to integration of integrating factor into q y, यानी कि e की पावर y dy. तो क्या हो गया इसका इंटीग्रेशन बताओ, e की पावर y into e की पावर y क्या हो गया e की पावर टू वाई, e की पावर टू वाई का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा e की power two y upon two plus c, और यहाँ क्या आ गया e की पावर y into x. अब ये क्या दे रखा है अपने को, जीरो पर जीरो वैल्यू है, तो x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो, तो c की वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस हाफ, c की वैल्यू आ गई माइनस हाफ, तो इसको आप रख दो इसमें इक्वेशन में, तो क्या आ जाएगा आपके सामने x इंटू ई की पावर y बराबर e की power two y upon two माइनस हाफ। अब एक काम करना है आपको, वैल्यू निकालनी है y to की, यानी कि x की वैल्यू टू रख दो इसमें आप, तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो टू इंटू ई की पावर y बराबर e की power two y upon two minus half. एक काम करना, e की पावर y को आप क्या मान लोगे, t, तो e की पावर y को t मान लोगे तो यहां से इक्वेशन क्वाड्रेटिक बनेगी, t की आप वैल्यू निकाल लेना, तो आपको मिलेगा यहां से क्या, y equal to मिलेगा l n of two plus under root five. तो लेमडा की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, फाइव आएगी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्या है, for the differential equation this one, पूछ रहा है वाई जीरो की वैल्यू वन है तो वाई थ्री क्या होगा। तो देखो इसको आप पहले क्या लिख लो, डेरिवेटिव के फॉर्म में लिख लो, d two y upon d x two equal to two x है, तो टू एक्स के नीचे ले जाओ एक्स स्क्वायर प्लस वन को, और इसके नीचे ले आओ d y upon d x को। ठीक है, ये whole upon equal to this है ना। तो अब आप दोनों तरफ क्या कर दो, इसको इंटीग्रेट कर लो एक्स के रेस्पेक्ट में, तो क्या आ जाएगा अपने पास, नीचे वाले का ऊपर वाला क्या है, डेरिवेटिव है, तो यहां तो क्या आ गया l n of d y by d x, सही है ना। नीचे वाले को टी पुट करोगे तो d two y upon d x two क्या मिल जाएगा, डेरिवेटिव वाला डेरिवेटिव मिल गया नीचे वाले का, और यहां पर क्या है, इस एक्स स्क्वायर प्लस वन का डेरिवेटिव बैठा है ऊपर, तो यहां पे हो जाएगा l n of x square plus one plus l n c लिख दूं उसको मैं, तो क्या आ गया आपके पास बताओ, d y upon d x equals to log a plus log b, क्या हो जाएगा लॉग ए इंटू बी, यानी कि x square plus one into c, सही है। तो यहां से d y upon d x आ गया, बस कुछ नहीं करना, अब आपको इसको इंटीग्रेट कर लेना है। तो इंटीग्रेट करोगे तो बताओ क्या आएगा, dy बराबर x square plus one into c into d x. चलो इंटीग्रेट करते हैं, dy का y हो गया, वन का y हो गया इंटीग्रेशन, इसका हो गया x cube upon three into c, और कांस्टेंट का हो गया c into x plus constant को मान लेते हैं अपन लेमडा। अब आपसे क्या कह रहा था बताओ, वाई जीरो की वैल्यू क्या दे रखी है अपने को वन, तो वाई जीरो की वैल्यू वन है तो एक्स की वैल्यू जीरो पे वाई की वैल्यू वन, तो लेमडा बराबर कितना आ गया बोलो वन, एक्स की वैल्यू जीरो जीरो हो गई। दूसरा वाई डैश जीरो क्या दे रखा है अपने को थ्री, तो इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, डिफरेंशिएट करते हैं, वाई डैश बराबर कितना आ जाएगा बताओ, सी एक्स स्क्वायर आ जाएगा प्लस का सी बचेगा, और यहाँ पे देखा है वाई डैश जीरो कितना थ्री, तो एक्स की वैल्यू जीरो करो तो जीरो पे कितना आ रहा है ये थ्री आ रहा है, तो यहाँ पे सी की वैल्यू कितनी आ गई थ्री आ गई, तो आपके सामने आंसर आ गया आपका। आ जाओ, आंसर क्या आ गया बताओ, आंसर आ गया अपना y equal to सी का वैल्यू कितना लेना है थ्री, तो थ्री थ्री कट जाएगा, क्या हो जाएगा x cube plus three x, ठीक है, प्लस लेमडा, लेमडा कितना आया था अभी वन, ये आ गया। अब क्या पूछ रहा है ये आपसे, वाई थ्री की वैल्यू पूछ रहा है, तो वाई थ्री की वैल्यू कितनी आएगी बताओ, वाई थ्री की वैल्यू आ जाएगी थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, प्लस थ्री थ्री नाइन प्लस वन, तो कितना हो गया दस और ये थर्टी सेवन, तो आंसर आ रहा है इसका थर्टी सेवन। तो इसका आंसर आएगा बेटा थर्टी सेवन, है ना। तो ये आप देख लें, आपकी जो आंसर की जो चेक होगी वो इसके अकॉर्डिंग चेक होगी, इसका आंसर आ रहा है थर्टी सेवन, ठीक है। तो मेहनत करते रहो, अच्छे से करते रहो। Thank you.
Good morning student, मैं डॉक्टर मनीष रूडी। आज अपन बात करेंगे chemical bonding and molecular structure. Important chapter है, इसमें क्या क्या क्वेश्चन, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या क्या आए हुए हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following bond है हाईएस्ट परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। बेटा दो चीजें से अपन बात करते हैं, एक आपको बात करता है बॉन्ड में आयनिक कैरेक्टर। बॉन्ड में आयनिक कैरेक्टर अपन देते हैं डेल्टा ईएन से देते हैं। डेल्टा ईएन जितने ज्यादा होंगे बॉन्ड उतना ज्यादा पोलर होगा, आयनिक कैरेक्टर उतने ज्यादा होंगे। ऐसे क्वेश्चन को अगर आप देख रहे हो बॉन्ड में परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर देखते हो तो डेल्टा ईएन से देख लिया करो। तो यहाँ मैंने डेल्टा ईएन देखा, नाइट्रोजन का कितना होता है बेटा तीन, कार्बन का दो पॉइंट पांच, तीन, इसका भी तीन, यहाँ चार और दो पॉइंट एक, यहाँ चार, और आयोडीन में कितना होता है दो पॉइंट पांच। तो सबसे ज्यादा डिफरेंस कहां पर है अपने पास, फोर्थ में सबसे ज्यादा डिफरेंस है। तो पूछता है कि निम्न में से किस बंध में सर्वाधिक प्रतिशत आयनिक लक्षण है, डेल्टा एन से दे देंगे अपन। तो डेल्टा एन सबसे ज्यादा किसमें है, फोर्थ में। एक चीज याद रखना, बॉन्ड की पोलरिटी, बॉन्ड की ध्रुवता किससे दी जाती है, बॉन्ड की ध्रुवता डेल्टा एन से दी जाती है, जबकि अणु की ध्रुवता या अणु की ध्रुवीय है, पोलर है या नॉन पोलर है, ये किससे दिया जाता है बेटा, डायपोल मोमेंट से दिया जाता है। किससे, डायपोल मोमेंट से। तो बॉन्ड पोलर होकर कंपाउंड कैसा हो सकता है, नॉन पोलर हो सकता है। जैसे अपन बात करें C C L four, C C L four के लिए बॉन्ड कैसा है, पोलर है, परंतु कंपाउंड कैसा है, नॉन पोलर है। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following compound does not form p pi p pi bond. कौन सा कंपाउंड है वो पी पाई पी पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं करता। ठीक है बेटा, इस क्वेश्चन के लिए मैंने एक ट्रिक बताई हुई है तुम्हें क्लास में कि जब भी पी पाई sp2 hybridisation हो, जब भी sp2 hybridisation हो तो एक तो इसमें क्या बनेगा पी पाई पी पाई, और जो बाकी बच जाते हैं, एक तो क्या बनेगा पी पाई पी पाई, और बाकी जो बच गए, जो शेष है, रिमेनिंग जो है, वो सारे किससे बनते हैं, पी पाई डी पाई से बनते हैं। किससे, पी पाई डी पाई से। अगर sp3 hybridisation है, कौन सा sp3 या उससे ऊपर का कोई भी हाइब्रिडेशन है, यदि sp3 या उससे ऊपर का कोई भी हाइब्रिडेशन है तो सारे के सारे बॉन्ड किससे बनते हैं, पी पाई डी पाई से बनते हैं। किससे बनते हैं, पी पाई डी पाई से। तो SO3 में अपन ने हाइब्रिडेशन देखा, sp2 है तो इसमें तो पी पाई पी पाई बॉन्ड है। NO2 NO3 minus में देखा, इसमें भी sp2 है। SO4 minus two में देखा, SO4 minus two में sp3 hybridisation है, कौन सा है, sp3 hybridisation है, सारे के सारे पी पाई डी पाई ओवरलैपिंग है। CO3 minus two में देखा, इसमें भी sp2 hybridisation है, कैसा है, sp2 hybridisation है, तो पी पाई पी पाई बॉन्ड मिलेगा, तो अपना आंसर आ जाएगा थ्री। कौन सा आ जाएगा, थ्री। इसमें कोई भी पी पाई पी पाई बॉन्ड नहीं है, सारे के सारे जो भी बनेंगे वो कैसे बनेंगे, पी पाई डी पाई बॉन्ड बनेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, Deformation of I minus will be maximum which cation, कि कौन सा केटाइन है जो आई माइनस को ज्यादा से ज्यादा पोलराइज करता है। जो छोटा केटाइन होगा उसकी पोलराइजेशन पावर उतनी ज्यादा होगी। तो इनमें बात करें सबसे स्मॉल कौन है बेटा, इनमें सबसे स्मॉल कौन है, ए एल प्लस थ्री है। ए एल प्लस थ्री की पोलराइजेशन पावर इनमें सबसे ज्यादा होगी, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करें the correct order of the dipole moment. देखिए बेटा एन एच थ्री और एन एफ थ्री ये क्लास में होना किसका चाहिए, ज्यादा एन एफ थ्री का होना चाहिए था, परंतु इसमें एन एच थ्री में सारे के सारे जो डायरेक्शन एक तरफ है, सभी की सभी वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, एक तरफ है, इसलिए एन एच थ्री का डायपोल मोमेंट अपने को क्या मिलता है, ज्यादा मिलता है। एन एच थ्री का डायपोल मोमेंट एन एफ थ्री से ज्यादा मिलेगा। सी एच फोर का डायपोल मोमेंट अपने को जीरो मिलेगा। अपन कहते हैं अगर सेंट्रल एटम के पास कोई लोन पेयर नहीं हो, लेटरल एटम सेम हो, तो डायपोल मोमेंट ऑलवेज कैसा होता है, जीरो होता है। तो सी एच फोर का जीरो। अब एच टू और अमोनिया में कंपेयर करें, एच टू और अमोनिया में कंपेयर करें तो एच टू का अपने को डायपोल मोमेंट ज्यादा मिलता है। ऐसे अगर आप कहीं दिक्कत आ रही है तो आप डेल्टा ई एन से देख लिया करो, किससे, delta E, H two O H O bond है और अमोनिया में एन एच बॉन्ड है, तो एच टू ओ में ज्यादा होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा first H two O, N H three, N F three and C H four. Next बात करें, which one of the following molecule species can not be possible according to MOT. MOT क्या कहती है बेटा, जिनके लिए बॉन्ड ऑर्डर जीरो होगा, जिनके लिए बॉन्ड ऑर्डर जीरो होगा उनका वो एग्जिस्ट नहीं करते। IT में आया हुआ क्वेश्चन है बेटा ये JEE मेन में। तो बेटा जीरो कहां कहां होता है ये याद रखिए आप, फोर पर जीरो होगा, एट पर जीरो होगा और ट्वेंटी पर जीरो होगा। इन ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, अगर फोर इलेक्ट्रॉन हुए जीरो, एट हुए जीरो, ट्वेंटी हुए जीरो। इसके लिए एक ट्रिक याद रख लो आप, दो चार छह आठ, फोर्टीन और ट्वेंटी। ट्वेंटी पर कितना आएगा बेटा जीरो, फोर्टीन पर कितना आएगा बॉन्ड ऑर्डर मैक्सिमम थ्री, एट पर कितना आएगा जीरो, यहां पर जीरो वन जीरो। बाकी इनके बीच में जो भी बच जाएगा सब पर पॉइंट फाइव आएगा। जैसे एक इलेक्ट्रॉन आया तो पॉइंट फाइव, तीन आया तो पॉइंट फाइव, पांच आया पॉइंट फाइव, सात आया पॉइंट फाइव। यहां से यहां जाओगे पॉइंट फाइव से इंक्रीज करते जाओ, नाइन पर कितना आएगा पॉइंट फाइव, टेन पर कितना आएगा वन, इलेवन पर कितना आएगा वन पॉइंट फाइव, ट्वेल्व पर कितना आएगा टू, थर्टीन पर कितना आएगा टू पॉइंट फाइव। यहां से यहां जाओगे पॉइंट फाइव से क्या करते जाओ, डिक्रीज करते जाओ, पॉइंट फाइव से डिक्रीज करते जाओ, two point five, two, one point five, one point five, sorry गड़बड़ कर दी अपने, ये टू पॉइंट फाइव आएगा यहां, यहां टू, पूरा दोबारा करते हैं, पॉइंट फाइव से डिक्रीज करते हुए जाना है अपने को, तो 15 पर कितना आ जाएगा अपने पास 2.5, 16 पर 2, 17 पर 1.5, 18 पर 1, 19 पर 0.5 और 20 पर कितना आ जाएगा 0। तो 4, 4, 8 और 20 पर कितना मिलता है, 0 बॉन्ड ऑर्डर मिलता है। तो इनका मतलब ये एग्जिस्ट नहीं करता, बॉन्ड ऑर्डर ही 0 है। बॉन्ड ऑर्डर होता है क्या बेटा, average bond between two atom, दो एटम के बीच में एवरेज बॉन्ड को क्या कहते हैं, बॉन्ड ऑर्डर कहते हैं। दो एटम के बीच में बॉन्ड ही 0 है तो उसका अस्तित्व नहीं होता। तो देखते हैं एच टू पहले में ही चार, चार पर कितना 0, तो अपना पहला ही आंसर मिल गया। इसमें बात करेंगे एच टू प्लस वन, कितने इलेक्ट्रॉन हुए, वन इलेक्ट्रॉन पॉइंट फाइव आ जाएगा इसका, ठीक है। एच टू माइनस वन तीन हुआ, इसका पॉइंट फाइव आ जाएगा। एच टू प्लस इसमें कितने हुए, तीन इलेक्ट्रॉन हुए, तो यहाँ भी पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो कौन सा एग्जिस्ट नहीं करेगा, पहला एग्जिस्ट नहीं करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, in which case all hybrid orbital have not equal energy. फिर अगर बॉन्ड एंगल डिफरेंट आएंगे तो इक्वल बॉन्ड एनर्जी नहीं होगी। तो sp3 में अपन देखें सारे बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट के होते हैं। sp2 में देखें इसमें सारे बॉन्ड एंगल 120 के होते हैं। sp3d में देखें, इसमें sp3d में, sp3d में देखेंगे तो इसमें बॉन्ड एंगल यहाँ वाले 120 के होते हैं और ऊपर वाले कितने होते हैं, 90 के होते हैं। इसलिए अपन कहते हैं sp3d hybridisation में जैसे PCl5 है उसमें एक्सियल बॉन्ड बड़े होते हैं किसके कंपेयर में, इक्विटोरियल, बेंट रूल पढ़ा था अपन ने, ठीक है। तो इसमें सारे एक जैसे नहीं होते, सारे बॉन्ड इक्वल नहीं होंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। इसमें सारे बॉन्ड एंगल 90 के होते हैं तो इसमें भी सारे बॉन्ड कैसे आ जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, strongest hydrogen bond is found between, strongest hydrogen bond किसमें होगा बेटा, के एफ माइनस और एच प्लस के लिए बात करें, एक स्पेशल केस है, इस पर पार्शियली नेगेटिव, इस पर पार्शियली पॉजिटिव। यहां इनके बीच में क्या बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा। ये हाइड्रोजन बॉन्ड इनमें सबसे स्ट्रॉन्ग होगा। आपको ऐसे भी पूछ लेता है के एच एफ टू है, इसमें कौन से कौन से बॉन्ड है, के एच एफ टू, इन दोनों के मिलने से क्या बनेगा, के एच एफ टू बनेगा। इसमें कौन से कौन से बॉन्ड है बेटा जी, ये कौन सा बॉन्ड है, यहाँ कोवलेंट बॉन्ड है। ये कौन सा बॉन्ड है बेटा, हाइड्रोजन बॉन्ड है। ये प्लस और ये माइनस, इनके बीच में कौन सा बॉन्ड आएगा, इनके बीच में बेटा जी आयनिक बॉन्ड आएगा। कौन सा बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड आएगा। तो अपने पास कौन से हो गया, आयनिक बॉन्ड हो गया, कोवलेंट बॉन्ड हो गया, हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया, तो तीन बॉन्ड हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, Which among the following exist least electric conductivity in aqueous solution, least minimum पूछिए। अब देखो बेटा क्लोराइड तो सब में सेम है, क्लोराइड तो सब में सेम है, तो वाटर में जो छोटा आयन होता है उसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होती है, इसलिए साइज उसकी कैसी हो जाती है, बड़ी हो जाती है। साइज के इनवर्स होती है कंडक्टिविटी। तो साइज किसकी बड़ी होगी, लिथियम प्लस वन की साइज ज्यादा बड़ी होगी किसके कंपेयर में, बाकी इन सभी के कंपेयर में। तो सबसे ज्यादा बड़ा कौन हो गया वाटर में, लिथियम। लिथियम बड़ा है तो इसकी कंडक्टिविटी कम होगी, तो अपन कह देंगे पहला वन है जो उसकी कंडक्टिविटी एक्वस सॉल्यूशन में सबसे कम होगी। नेक्स्ट बात करें, बॉन्ड एंगल के लिए सही क्रम पूछा है इसने। बेटा टॉप अगर सेंट्रल एटम के पास, if central atom है one and two lone pair, then on moving top to bottom in a group bond angle always decrease. तो तुम्हें बात करें H two O, H two S, H two S E, H two T, या बात कर ले आपको N S three, P S three, A S S three and S B S three. यहां बॉन्ड एंगल क्या आएगा, डिक्रीज आएगा। यहां भी बॉन्ड एंगल क्या आएगा बेटा, डिक्रीज आएगा। तो देखते हैं कि सबसे कम किसमें, एच टू टी, ठीक है, उसके बाद में S C, H, H two S C, H two S, O H two O, तो आंसर आ जाएगा अपना थर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following two are iso structure, कौन से आइसो स्ट्रक्चर है, इनमें बात करें इसकी शेप कैसी आएगी बेटा, S P three D hybridization है, लीनियर शेप होगी। इसकी शेप भी कैसी आएगी, लीनियर ही आएगी। जबकि यहां बात करें पिरामिडल और यहां बात करें प्लेनर ट्राइगोनल, यहां बात करें प्लेनर ट्राइगोनल और ये कैसा पिरामिडल, ये पिरामिडल नहीं sorry planar trigonal bi pyramidal, ये कैसा आएगा, स्क्वायर पिरामिडल आएगा, ठीक है। तो किसकी शेप सेम है, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा अपने फर्स्ट के आंसर शेप सेम है। नेक्स्ट बात करते हैं bond order of N two plus. अभी अपन ने बात की थी एन टू में कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा, थर्टीन इलेक्ट्रॉन है, थर्टीन इलेक्ट्रॉन है, थर्टीन इलेक्ट्रॉन तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है थर्टीन पे टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, कितना टू पॉइंट फाइव। नेक्स्ट बात करते हैं hydrogen bond is possible in, hydrogen bond इनमें से किस, ये किसमें होना चाहिए था, किसमें संभव है, किसमें संभव है बेटा, ortho hydroxy benzoic acid, ortho hydroxy benzoic acid क्या होता है बेटा, ये ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड है, ये पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड है, दोनों में ही क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है, दोनों में ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें Boiling point of hydride in, uh, fourth A group will be, boiling point की बात कर रहा है बेटा, फोर्थ नहीं सॉरी सिक्स्थ ग्रुप, उनसे sixth group H two O family में। बॉइलिंग पॉइंट के लिए बात करें तो H two S, sorry H two O, फिर एच टू टी, फिर एच टू एस सी और एच टू एस होता है। ये बॉइलिंग पॉइंट हो या मेल्टिंग पॉइंट हो, इस ग्रुप में सेम ही मिलता है अपने को। तो ये कह रहा है बेटा जी एच टू एट मैक्सिमम, बिल्कुल सही बात है, एच टू ओ में क्या मिलेगा, मैक्सिमम मिलेगा, तो फर्स्ट आंसर अपना आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, ONO bond angle in NO2, NO2 plus NO2 minus. NO2 में हाइब्रिडेशन कौन सा है बेटा जी, sp hybridisation है, शेप कैसी होगी, लीनियर शेप होगी। NO2 minus, minus में sp2 hybridisation है, दो सिग्मा एक लोन पेयर होगा, वी शेप आएगी कैसी, वी शेप, तो NO2 plus में बॉन्ड एंगल ज्यादा मिलेगा किससे, NO2 minus से। In H3O and CH3 CH2H and ये बॉन्ड लेंथ बतानी है बेटा। ये देखो ये कौन सा, इसमें हाइब्रिडेशन कौन सा है, sp3s overlapping है, इसमें sp2 है, तो ये sp2s overlapping है। ये बॉन्ड sp3s की बॉन्ड sp3 size बड़ी होती है तो बॉन्ड लेंथ भी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो अपन देखें A ज्यादा बड़ी होगी किससे, B से, तो अपना आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा, A ज्यादा बड़ी होगी किससे, B से। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following does not follow octet rule. कौन सा ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करता? ऑक्टेट रूल मतलब जिसमें आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो, वो ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करते। तो बेटा जी इसमें देखिए छह तो बॉन्ड में हो गए, चार लोन पेयर के हो गए, तो इसमें ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करता, ये भी नहीं करता, ये भी नहीं करता, ये ऑक्टेट रूल को फॉलो करता है, करता है और करता है। तो अपने आंसर आ जाएगा first second and third. First second and third किसमें है, तीसरे में है, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। इजी क्वेश्चन था ऑक्टेट रूल पर। Which of the following molecule has a coordinate bond? Coordinate bond किसमें है बेटा? देखिए बात करें इसमें NH4Cl में। NH4Cl कैसे बना होता है? अमोनिया की रिएक्शन HCl से कराते हैं तो NH4Cl बनता है। इसमें कौन से कौन से बॉन्ड होते हैं? इसमें आयनिक बॉन्ड होते हैं, इसमें कोवलेंट बॉन्ड भी होता है, आयनिक बॉन्ड होता है, कोवलेंट बॉन्ड होता है, इसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी होता है। क्या होता है? कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी होता है। तो इसमें तीनों बॉन्ड होते हैं, आयनिक बॉन्ड NH4 plus और Cl माइनस। NH4 प्लस में क्या कौन से कौन से होते हैं? एमोनिया में कोवलेंट बॉन्ड होता है और NH3 और H प्लस प्रोटोनेशन होता है। अमोनिया का जब प्रोटोनेशन करते हैं तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है, ठीक है। H प्लस के अटैक को क्या बोलते हैं बेटा? प्रोटोनेशन बोलते हैं। तो पहले में ही कोऑर्डिनेट बॉन्ड प्रेजेंट है। इसमें बात करें कोवलेंट बॉन्ड होंगे, इसमें बात करें आयनिक बॉन्ड होगा, इसमें भी क्या होगा? कोवलेंट बॉन्ड होगा। तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, कह रहा है the dipole moment of methane and its halogen derivatives are in the order. बात करें बेटा जी, याद रखना आपको, इसका डायपोल मोमेंट तो कितना मिलेगा अपने को? जीरो। जैसे जैसे क्लोरीन कम होते जाएंगे, जैसे जैसे क्लोरीन कम होते जाएंगे डायपोल मोमेंट अपना डिक्रीज होता जाएगा, सॉरी इंक्रीज होता जाएगा। तो सबसे ज्यादा कम किसमें है? इसमें। फिर इसमें बढ़ते जा रहे क्लोरीन तो डायपोल मोमेंट कम होता जाता है, क्लोरीन बढ़ेंगे तो डायपोल मोमेंट कम, क्लोरीन घटेंगे तो डायपोल मोमेंट ज्यादा। तो इतना इसमें आंसर आ जाएगा फर्स्ट। कॉपी में करवाया हुआ अपना। What are the exception of the octet? अष्टक नियम का अपवाद क्या है? केंद्रीय परमाणु का अष्टक अष्टक अपूर्ण हो, आठ से कम, हाइपोवैलेंट, जिसमें हाइपोवैलेंट मतलब आठ से कम होना, हाइपरवैलेंट मतलब आठ से ज्यादा होना। ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करता ये, ठीक है। An odd number of electron on central atom, बिल्कुल ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज होती है, वो भी इसके एक्सेप्शंस हैं, ठीक है। Expandation octet of the central atom, आठ से ज्यादा हाइपरवैलेंट, ये हो गए हाइपोवैलेंट, ये हो जाएंगे हाइपरवैलेंट। तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, अपना आंसर आ जाएगा fourth. Which of the following statement is correct regarding the structure of PCl5? अभी मैंने बताया था PCl5 में बैंड रूल लगता है, तो PCl5 में कैसे बनता है अपने पास? जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं, जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं वो क्या होते हैं? बड़े होते हैं। ये एक्सियल बॉन्ड बड़े होंगे किससे? इक्विटोरियल बॉन्ड से। किससे? Equatorial. Three PCl bond lie in the one plane and two PCl bond lie above the and below equatorial plane. बिल्कुल सर, ये तीन सीएल पीसीएल बॉन्ड होंगे, यहाँ पर होंगे, एक ऊपर होगा और एक नीचे होगा। ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। Five PCl bond lie in the same plane, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। सही कथन पूछा है बेटा, तो पहला ही अपना सही हो गया। सभी पीसीएल बंधों में बंध कोण 19, सभी 19 नहीं होते, यहाँ वाले कितने होते हैं बेटा? 120 होते हैं, ठीक है। The bond length of all PCl bond is same, ये भी इनकरेक्ट हो गया। तो अपना करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो गया बेटा? फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट बात करें, Which of the following shape of the SF4 is more stable and why? बेटा जी SF4 है, इसकी शेप कैसी होती है? पाई शेप या के शेप या सीसो या सीसो, ये तीनों ही इसको बोल देते हैं, ठीक है। तो देखते हैं first due to three lone pair bond pair गलत है, फर्स्ट इसको कहां पर रखते हैं? इक्विटोरियल में रखते हैं इसको, जहां लोन पेयर रिपल्शन कम मिलता है। सेकंड ड्यू टू दो lone, two lone pair bond pair repulsion, यहाँ पर देखो lone pair bond pair repulsion कितने मिल रहे हैं अपने को? दो ही मिल रहे हैं, जबकि यहाँ कितने मिलते हैं? तीन मिलते हैं अपने को, ठीक है। तो अपना फर्स्ट सही हो गया, both are equal stable due to, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, बोथ आर अनस्टेबल सिंस, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, the ground state electron configuration of sulphur is three S two three P four, how does it form the compound S F six. बेटा जी देखो, कोई भी कोवलेंट बॉन्ड बनता है, एक कोवलेंट बॉन्ड बनने के लिए एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चाहिए। अपने पास कितने बॉन्ड बनाने हैं? छह बनाने हैं, तो छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चाहिए। छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कब होंगे? जब एक्साइटेड स्टेट सेकंड आएगी। सल्फर के लिए एक्साइटेड स्टेट की बात करें, ये थ्री एस है, थ्री पी फोर टू, और ये थ्री डी है। इसको आगे भेज दूं, इसको भी आगे भेज दूं, कितने अनपेयर्ड हो जाएंगे? One two three four five six हो जाएंगे, सिक्स बॉन्ड बना लेगा। Due to octahedral shape of sulphur, due to presence of vacant three D orbital which provide six unpaired electron excited state, बिल्कुल सही बात है, तो छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे अपने पास, आंसर आ जाएगा अपना सेकंड। कह रहा है एस की न्यूनतम ऑक्सीजन और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये है, यह है एस एफ सिक्स यौगिक का निर्माण किस प्रकार से करता है? एक्साइटेड स्टेट बना लेता है, जिससे अपने पास छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और ये बन जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहा था hybrid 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 state of the phosphorus atom in each PCl5 and PBr5 in ground state are sp3 but in the solid PCl5, ये बता रहा है। तो देखो PCl5 का सॉलिडिफिकेशन करें तो ये किसमें टूटता है बेटा? PCl4 plus and PCl6 minus में टूट जाता है। जबकि PBr6 की बात, 5 की बात करें तो ये किसमें टूटता है? PBr4 plus and Br minus में टूटता है। किसमें? Br minus में। PBr6 का फॉर्मेशन नहीं होता, इसका फॉर्मेशन नहीं होता ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस, बड़ी साइज के कारण, ब्रोमीन की बड़ी साइज के कारण इसका फॉर्मेशन नहीं होता, ठीक है। तो अपन इसमें देखा sp3 hybridisation है, इसमें कौन सा है? S P three D two. तो देखते हैं क्या क्या बोल रहा है। PCl5 in solid form exist as PCl6 minus and PCl4, बिल्कुल सही बात है। PBr5 in solid form, form exist as PBr4 and ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। PCl5 solid हो एग्जिस्ट, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तो अपना राइट स्टेटमेंट इसने पूछा है, ठीक है, तो अपना कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, which of the following pair of molecules are having same number of lone pair in central atom. Central atom के पास नंबर ऑफ लोन पेयर किसमें सेम है? इसमें एक लोन पेयर है, इसमें जीरो है, इसमें जीरो है, इसमें एक लोन पेयर है, इसमें दो लोन पेयर है, स्क्वायर प्लेनर होती है बेटा, इसमें भी दो लोन पेयर है। तो अपना आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा? थर्ड आंसर आ जाएगा। The correct order of increasing bond angle, बेटा इनमें बात करें सभी में सेंट्रल एटम एक है, तो सेंट्रल एटम, अगर सेंट्रल एटम के पास एक या दो लोन पेयर है तो लोन लेटरल एटम की साइज बढ़ेगी तो बॉन्ड एंगल बढ़ता है। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल किसमें मिलेगा? पी आई थ्री में, फिर पी बी आर थ्री में, फिर पी सी एल थ्री में, फिर पी एफ थ्री में। किसमें? पी एफ थ्री में। नेक्स्ट बात करें, the compound of, of the following atoms always form compound in ground state. कौन सा? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन कभी भी एक्साइटेड स्टेट शो नहीं करते, ये अपने सारे कंपाउंड किसमें बनाते हैं? ग्राउंड स्टेट में बनाते हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें, बॉन्ड एंगल बताया बेटा एन एच फोर प्लस, इसमें सारे बॉन्ड एंगल कितने होंगे? एक सौ नौ डिग्री, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट के। फिर अपना क्या आ जाएगा? एक लोन पेयर आ गया एन एच थ्री, फिर अपने पास दो लोन पेयर आ जाएंगे। लोन पेयर के number of lone pair in number of lone pair inverse होते हैं, number of lone pair inverse होते हैं किसके? थीटा के, थीटा के इनवर्स होगा। पर ये लगाना कब है बेटा? जब सेम क्या हो, सेम हाइब्रिडेशन हो, सेम हाइब्रिडेशन हो तो ये फैक्टर लगाना है, तो अपना आ जाएगा सेकेंड आंसर आ जाएगा कौन सा? N H four plus ammonia and N H two minus. Next बात करते हैं, the increasing stability of molecular species is as following. Bond order के बेस पर एन टू में बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है बेटा? थ्री, इसमें दो पॉइंट पांच, इसमें भी दो पॉइंट पांच और इसमें कितना आएगा? दो आएगा। अब यहां बॉन्ड ऑर्डर सेम है तो फिर अपन क्या देखेंगे? एंटी बॉन्डिंग, बॉन्डिंग, तीन चीजों से देखा जाता है बेटा। सबसे पहले बॉन्ड ऑर्डर देखा जाता है, अगर बॉन्ड ऑर्डर सेम हो तो उसके बाद में ओवरलैपिंग देखी जाती है, अगर ओवरलैपिंग भी सेम हो तो उसके बाद में एंटी बॉन्डिंग, बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन देखे जाते हैं, बीएमओ और एबीएमओ इलेक्ट्रॉन। जिसके बीएमओ में इलेक्ट्रॉन ज्यादा, अ, कम होते हैं, सॉरी एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन जिसके ज्यादा होते हैं उसकी स्टेबिलिटी कम होती है। तो अपना पहला आंसर ही आ जाएगा, क्योंकि एन टू माइनस में एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं, इसकी स्टेबिलिटी कम है। नेक्स्ट बात करें, The strongest hydrogen bond is formed between, अभी अपन ने बात की थी कि इसमें मिलेगा अपने को फोर्थ में। नेक्स्ट बात करें, consider the following statement, the bond order of NO is 2.5, 15 पर 2.5 होगा। The bond order of NO plus is 3, बिल्कुल सही बात है। 14 पर कितना होगा, 3 होगा। The bond order of O2 is 1.5, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया बेटा, कितना होता है, 2 होता है। The bond order of CO is 3, ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। तो अपना राइट स्टेटमेंट इसने पूछा, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो कौन सा कौन सा हो जाएगा, A B and D, A B and D, answer आ गया सेकंड। नेक्स्ट बात करें, which one of the following species has no exist. बेटा देखो जीनोन ग्राउंड स्टेट में कोई बॉन्ड नहीं बनाता, परंतु एक्साइटेड स्टेट इसकी करते हैं तो ये 2 4 6 इस हिसाब से बॉन्ड बनाता है। तो इसमें 2 है, ये स्टेबल होगा, बन जाएगा, इसमें 4 है बन जाएगा, 6 है बन जाएगा, पर 5 कभी भी ये बॉन्ड नहीं बनाएगा, तो अपना आंसर आ जाएगा तीसरा। अपना आंसर कौन सा आएगा, तीसरा आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, consider the following statement, the planar shape of N S I S three का whole thrice is explained by N S I S three S I S three S I S three, ये बैक बॉन्डिंग हो जाएगी बेटा, टू पी से थ्री डी की ओर बॉन्ड बन जाएगा two P pi three D pi, कौन सा, two P pi three D pi. ठीक है, क्या कह रहा है ये, समतलीय संरचना किसके कारण है, नाइट्रोजन का संकरण चेंज हो गया, जो लोन पेयर था किसमें चला गया, पाई बॉन्ड बनाने में चला गया, बिल्कुल सही बात है। नाइट्रोजन सिलिकॉन के मध्य P pi D pi bond अतिव्यापन होता है, सही बात है। नाइट्रोजन की विद्युत ऋणता, इसका कोई मतलब नहीं है, तो अपना आंसर आ जाएगा A and B. A and B किसमें है, सेकंड में, अपना सेकंड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज are, देखिए बेटा इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हुए टोटल, 15 इलेक्ट्रॉन हो गए। इसमें बात करेंगे, ये भी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, C L O two भी ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, ये तीनों ही ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, तो आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहे हैं N H two minus N H three and N H four do not show similarity in the following. Hybridization state of nitrogen, बिल्कुल तीनों में क्या है, sp3 hybridisation है। Number of lone pair of electron, number of lone pair बेटा सेम नहीं है, इसमें जीरो लोन पेयर है, इसमें एक लोन पेयर है, और इसमें कितने हैं, दो लोन पेयर है, तो किसमें सेम नहीं है, एटॉमिक नंबर ऑफ नाइट्रोजन ये तो सेम है, type of orbital, orbital overlapping in N H ये भी सेम है, तो अपना क्या चीज सेम नहीं है, number of lone pair of electron, तो आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करें, आयनिक बॉन्ड किसमें प्रेजेंट? आयनिक बॉन्ड के लिए बात करें, आयनिक बॉन्ड बेटा किसमें प्रेजेंट है? ए में है, और ये नॉन डायरेक्शनल होता है। कैसा होता है? नॉन डायरेक्शनल होता है। तो अपने पास देखें पी का आ जाएगा ए और बी, पी का ए और बी तीन में दे रखा है, दूसरे में, तो पहला तो वैसे ही कैंसिल हो गया अपना। नेक्स्ट बात करें कोवलेंट बॉन्ड, इसमें कोवलेंट बॉन्ड है, अभी अपन ने बात की थी एन एच फोर सी एल में कोवलेंट भी होता है, आयनिक भी होता है और कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी होता है, ठीक है। कोवलेंट बॉन्ड इसमें है, और कोवलेंट बॉन्ड और किसमें है? सी में भी है। किसमें है? सी में भी है। डायमंड, सभी कार्बन आपस में किससे जुड़े होते हैं? कोवलेंट बॉन्ड से जुड़े होते हैं। तो क्यू का आ जाएगा ए एंड सी। अब ये ए और डी दे रखा है तो ये रॉन्ग हो गया, तो अब इन दोनों में से अपने को क्लियरिफाई करना है कौन सा होगा। मेटालिक बॉन्ड की बात करें, इसकी मेटालिक बॉन्ड, मेटालिक बॉन्ड किसमें प्रेजेंट होगा? ये मेटल में प्रेजेंट होगा। और मेटालिक बॉन्ड भी कैसा होता है? नॉन डायरेक्शनल होता है। कैसा होता है? नॉन डायरेक्शनल। तो मेटालिक are का अपने पास आएगा क्या? B and D, B and D, ठीक है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड एक में ही प्रेजेंट है, किसमें? एन एच फोर सी एल में है, तो एस का आ जाएगा ए, तो अपना आंसर आ जाएगा fourth. Decreasing order of solubility, बेटा जी फर्स्ट ग्रुप के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की सॉल्युबिलिटी होती है वो इंक्रीज होती है ग्रुप में टॉप टू बॉटम, जबकि सेकंड ग्रुप के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की सॉल्युबिलिटी होती है वो डिक्रीज होती है। तो अपन देखें सबसे ज्यादा सॉल्युबिलिटी मैग्नीशियम की मिलेगी अपने को, फिर कैल्शियम की, फिर स्ट्रोंशियम की और फिर बेरियम की, आंसर आ जाएगा फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, consider the following statement, N H two H four is pyramidal about each nitrogen, ये हाइड्रोजन है, इसमें तीन बॉन्ड पेयर हैं, तीन बॉन्ड पेयर हैं और एक लोन पेयर है, तीन बॉन्ड पेयर है एक लोन पेयर, तो कैसी शेप आएगी? पिरामिडल शेप हो जाएगी, बिल्कुल सही राइट स्टेटमेंट है। N H two O H pyramidal about nitrogen and bent about the oxygen, ये है बेटा एन एच टू, इस पर लोन पेयर है, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडेशन, दो लोन पेयर दो sigma, V shape, bent shape, angular, इसमें तीन लोन पेयर एक बॉन्ड पेयर, सॉरी तीन बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर, तो कैसा आ जाएगा? पिरामिडल। तो ये स्टेटमेंट भी अपना राइट है, ये स्टेटमेंट भी राइट है। अगला कह रहा है C S three C O C L is trigonal about the carbon atom attach to the oxygen and chlorine. इस कार्बन के लिए बात कर रहा है बेटा, कह रहा है प्लेनर, प्लेनर है बिल्कुल इसमें, क्योंकि एस पी टू हाइब्रिडेशन आएगा तो ये कैसा मिलेगा अपने को? प्लेनर मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, S one, S two, S three तीनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। सही कथन पूछा इसने, तो आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ।
Which among the following molecule have sp3 hybridization with one lone pair of electron on the central atom? एक लोन पेयर होना चाहिए और sp3 hybridization होना चाहिए। इसमें लोन पेयर तो एक है बेटा, इसमें sp3d, sorry, sp3d hybridization पूछा है, इसमें sp3d hybridization है, एक लोन पेयर प्लस चार सिग्मा। इसमें कौन सा है? sp3 hybridization है। इसमें बात करें sp3d hybridization है, एक लोन पेयर प्लस चार सिग्मा। इसमें भी बात करें sp3d hybridization है, एक लोन पेयर प्लस चार सिग्मा, एक लोन पेयर प्लस चार सिग्मा। तो अपन बात करें one three and four, one three and four, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं correct order of bond angle के लिए बात। अभी बात की बेटा अपने, इसका स्पेशल ध्यान रखना। NO2, NO2 में बॉन्ड एंगल 134 डिग्री बॉन्ड एंगल होता है बेटा। sp2 hybridization होता है, ब्राउन कलर की गैस होती है, पैरामैग्नेटिक होता है, एसिडिक होता है, ठीक है। 134 डिग्री बॉन्ड एंगल होता है, इसमें ध्यान रखना है। इसमें 180, इसमें 134, इसमें 120 से हल्का सा कम मिलेगा क्योंकि एक लोन पेयर आ गया। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। अभी ये एक ऑप्शन में अपने पास आया था कि PI3 का बॉन्ड एंगल की लेटरल एटम की साइज बढ़ेगी तो बॉन्ड एंगल बढ़ेगा, ये राइट स्टेटमेंट है। इसमें बात करें BeF2 बिल्कुल राइट है, लीनियर होगा, 109 डिग्री होगा, इसमें एक लोन पेयर आ गया तो थोड़ा सा बॉन्ड एंगल डिक्रीज हो जाएगा। अब इन दोनों में किसके बेस पर, लोन पेयर सेम हो, हाइब्रिडेशन सेम हो, तो बॉन्ड एंगल किससे दिया जाता है? तो बॉन्ड एंगल बेटा जी EN से दिया जाता है। यहाँ EN देखें, सेंट्रल एटम की EN, central atom की EN बढ़ेगी तो बॉन्ड एंगल कैसा होगा, डिक्रीज होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा all. Arrange the following in the order of decreasing NO bond length, NO2 plus, NO2 minus and NO3 minus. Decreasing NO bond length पूछिए बेटा। यहाँ बॉन्ड ऑर्डर अपन ने काउंट किया था, कितना आया था अपना, यहाँ डबल बॉन्ड आ रहा है तो बॉन्ड ऑर्डर यहाँ कितना था, दो था। जबकि NO2 में काउंट करें बॉन्ड ऑर्डर एक दो तीन, three by two, one point five आएगा। NO3 में काउंट करें एक दो तीन चार, चार बटा तीन, कितना आएगा, एक पॉइंट तीन तीन। तो बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा NO2 plus, फिर किसमें आएगा, यहां बॉन्ड लेंथ पूछिए, सॉरी बॉन्ड लेंथ पूछिए अपने पास, तो बॉन्ड लेंथ जिसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे कम होगा, तो सबसे कम बॉन्ड ऑर्डर NO3 minus में है, तो बॉन्ड लेंथ मैक्सिमम इसमें NO3 minus में मैक्सिमम, फिर NO2 minus, फिर NO2, answer आ जाएगा सेकंड आ जाएगा।
Which of the following statement is false for trisilylamine? Trisilylamine अभी भी बात की अपने, N S I S three, S I S three and S I S three होता है बेटा। यहाँ लोन पेयर मूव कर जाता है किसमें, पी पाई से थ्री डी पाई, सिलिका के डी में जाता है। कह रहा है it show trigonal planar, बिल्कुल एसपी टू हाइब्रिडेशन होता है, लोन पेयर गायब हो जाता है बेटा इसमें, एसपी टू हाइब्रिडेशन हो जाएगा लोन पेयर गायब होने के कारण, ठीक है। The lone pair of electron occupy a p orbital at right angle to the plane triangle and this is overlap with empty p orbital on each of the three silicon atom resulting pi bond. बेटा जी पी ऑर्बिटल नहीं है, यहाँ देखिए क्या है, डी ऑर्बिटल है, इसलिए ये स्टेटमेंट अपना कैसा होगा, रॉन्ग स्टेटमेंट होगा। तो आंसर आ गया अपना सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगले भी देख लेते हैं, it is a weaker Lewis base than trimethylamine, बिल्कुल सही बात है बेटा, क्योंकि ट्राईमिथाइल एमीन है, इसमें लोन पेयर यहीं रहता है, जबकि यहाँ इसमें ट्राइसिलाइल एमीन था, इसका लोन पेयर कहाँ चला गया, बैक बॉन्डिंग में चला गया, इसके ऊपर लोन पेयर पड़ा है अपने पास, लोन पेयर पड़ा है तो ये अच्छा बेस होगा किसके कंपेयर में, इसके कंपेयर में, मतलब ये वीक होगा, तो ये स्टेटमेंट अपना राइट है। It have back bonding, बिल्कुल बैक बॉन्डिंग अपने प्रेजेंट है यहाँ पर, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The dipole moment is 1.5 D. The dipole moment इसका पूछा है, इसका डायपोल मोमेंट दे रखा है, एक क्लोरीन है, उसे कितना है 1.5 आया हुआ क्वेश्चन है बेटा ये, ठीक है। अब देखिए बेटा इसको अगर रिमूव कर दे एक बार अपन, तो ये तीन क्लोरीन एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो यहाँ अपन ने देखा इसमें डायपोल मोमेंट किसके कारण होगा, एक क्लोरीन के कारण ही होगा, तो यहाँ डायपोल मोमेंट अपना कितना आ जाएगा, सेकेंड आंसर आ जाएगा 1.5 डी आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, among KO2, AlO2 minus BaO2, NO2 plus unpaired electron is present in. बेटा जी KO2 में देखें, ये प्लस और ये माइनस, सुपर ऑक्साइड है, यहां एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है, यहां एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है। AlO2, AlO2 minus क्या है, AlO2 minus Meta aluminate है, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होता, NO2 plus में भी नहीं होता, तो KO2 only one, एक ही आंसर आएगा, आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ आंसर आ जाएगा, कौन सा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, the species have bond angle different from that in CO. CO में कितने 14 इलेक्ट्रॉन में कितना हुआ बेटा, बॉन्ड ऑर्डर 3, तो 3 में किसमें किसमें इसमें देखें, इसमें बॉन्ड ऑर्डर आएगा अपने पास कितने हुए 16, 16 पे कितना था 2, आंसर तो फर्स्ट ही आ गया। इसमें कितना आएगा 3, इसमें भी कितना आएगा 3, और इसमें भी कितना आएगा 3, तो आंसर आ जाएगा अपना फर्स्ट। नेक्स्ट बात करें, in an octahedral structure the pair of d orbital involve in d2sp3 hybridization. बेटा जी याद रखना, एक तो dsp2 हो, sp3d हो, sp3d2 हो, या d2sp3 हो, या sp3 D three O. यहाँ डी कौन सा काम आता है? D x square Y square काम आता है। यहाँ डी कौन सा काम आता है? डी जेड स्क्वायर काम आता है। यहाँ डी एक्स स्क्वायर, पहले नॉन सॉरी एक्सियल काम आते हैं, कौन से? एक्सियल काम आते हैं, जबकि यहाँ क्या आएगा? D x square Y square D Z square और डी एक्स वाई, कौन सा? डी एक्स वाई, तो अपना आंसर आ जाएगा थ्री। नेक्स्ट देखते हैं, अब अपने इंटीजर टाइप क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं बेटा। अच्छा क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। ये ये यहाँ ओ नहीं है, ये जीरो है, ठीक है बेटा। यौगिक P C L X F five minus X में एक्स के संभव मान जीरो से लेकर पांच हो तो एक्स के मानों का योग क्या होगा जिनका द्विध्रुव डायपोल मोमेंट कितना हो, शून्य हो। अपन बना के देखते हैं कंपाउंड कौन से कौन से, जीरो से फाइव होनी चाहिए। तो अपने पास क्या क्या बन सकता है? पी एफ फाइव बन सकता है, P F four C L बन सकता है, P F three C L बन सकता, सी एल टू बन सकता है, P F two C L three बन सकता है, पी एफ सी एल फोर बन सकता है और पी सी एल फाइव बन सकता है। अब डायपोल मोमेंट कहां कहां जीरो मिलेगा? यहां डायपोल मोमेंट म्यू जीरो मिलेगा अपने को, यहां नॉन जीरो मिलेगा, यहां भी नॉन जीरो। यहां बेटा जी बेंट रूल से बनाएंगे, यहां म्यू जीरो मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहां देखिए पी एफ ऊपर, एफ नीचे, C L C L C L, तो अपना ये जीरो मिल जाएगा। इसमें बात करें यहां भी म्यू कितना मिलेगा अपने को? जीरो मिलेगा। पीसीएल फाइव में म्यू जीरो मिलेगा। तो कौन से कौन से हो गए? P F five, P F two C L three and P C L five, mu यहां जीरो मिलेगा तो आंसर आ जाएगा अपना zero three, zero three answer आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, how many of the following pairs have dipole dipole interaction. Dipole dipole की बात कर रहा है बेटा। बी एफ थ्री दोनों ही नॉन पोलर है, इसमें लंदन फोर्स लगेगा। C C L four non polar है, ion dipole, ion induced dipole attraction force लगेगा। ये डाइपोल डाइपोल है, H C L H C L, ठीक है। ये भी पोलर मॉलिक्यूल है और ये भी पोलर है, तो सेकंड हो जाएगा अपना सी ए क्लोरोफॉर्म क्लोरोफॉर्म। इसमें क्या हो गया? आयन डाइपोल हो गया, ये आयनिक बॉन्ड हो गया, तो अपना आंसर आ जाएगा जीरो टू, आंसर आ जाएगा कितना? Zero two. Next बात करें, find the number of molecule have three P pi two P pi back bonding. पहले में बात करें बेटा OCl, यहां टू पी से थ्री डी में जा रहे हैं, टू पी से थ्री डी। बेटा जी क्लोरीन जब भी इलेक्ट्रॉन लेता है तो वो डी में लेता है, और जब क्लोरीन इलेक्ट्रॉन देता है तो पी से देता है। तो यहां कौन सा two P pi three D pi, dichlorocarbene, लोन पेयर इसके पास भी है, इसके पास भी है। इलेक्ट्रॉन कहां, क्लोरीन से कार्बन की ओर जाएंगे, क्योंकि कार्बन का ऑक्टेट कैसा है, इनकम्प्लीट है, तो कहां जाएंगे, थ्री पी से टू पी में जाएंगे, तो बॉन्ड बन जाएगा two P pi three P pi. B C L three में बात करें, यहां बोरोन का ऑक्टेट भी इनकम्प्लीट है, तो थ्री पी से टू पी में जाएंगे, तो बॉन्ड हो जाएगा two P pi three P pi. C C L three में बात करें, यहां बेटा कार्बन के पास ऑक्टेट कंप्लीट है, तो यहां इस तरफ मूव करेगा, टू पी से थ्री डी में मूव करेगा। तो इसने पूछा है two P pi three P pi bond किसमें किसमें है, तो अपने पास एक तो इसमें है और एक इसमें है, तो आंसर आ जाएगा जीरो टू, आंसर आ जाएगा कितना, जीरो टू। नेक्स्ट बात करें, find the number of compound having zero dipole moment. अपन बात करें zero dipole moment, if central atom have no lone pair and lateral atom are same, then dipole moment always zero in in compound. इसमें देखो म्यू जीरो मिलेगा अपने को, जीरो, इसमें एक लोन पेयर आ गया, जीरो नहीं मिलेगा, इसका भी जीरो मिलेगा, इसका नॉन जीरो, नॉन जीरो, इसका जीरो, तो जीरो वाले कितने हो गए बेटा, जीरो वाले चार हो गए, तो जीरो फोर आ जाएगा। किसका किसका, इसका जीरो, इसका जीरो, इसका जीरो, इसका भी जीरो मिलेगा। जिनमें सेंट्रल एटम के पास एक लोन पेयर होता है उनका डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं होता। नेक्स्ट बात करें तो इसका आंसर जीरो फोर है। How many molecule have two lone pair on the central atom? इसमें दो लोन पेयर हैं, इसमें एक लोन पेयर है, इसमें तीन लोन पेयर है, इसमें दो लोन पेयर है, इसमें एक लोन पेयर है, इसमें बात करें एक लोन पेयर है, इसमें एक लोन पेयर है, इसमें भी एक है, इसमें दो लोन पेयर है, इसमें तीन लोन पेयर है, इसमें एक लोन पेयर है, इसमें कोई है ही नहीं, तो आंसर आ जाएगा अपना जीरो थ्री। कौन सा कौन सा, एच टू में दो लोन पेयर है बेटा, जीनोन एफ फाइव माइनस वन में दो लोन पेयर है, और सी एल एफ थ्री, ये सी एल है, सी एल एफ थ्री में भी दो लोन पेयर प्रेजेंट है, तो अपना आंसर आ जाएगा जीरो थ्री। नेक्स्ट बात करते हैं, find the number of planar molecule. तो प्लेनर देखिए, देखते जाइए, ये प्लेनर है, प्लेनर है, प्लेनर है, प्लेनर है, तीनों में क्या है, एस पी टू हाइब्रिडेशन है, पिरामिडल है, non planar, pyramidal non planar, non planar और नॉन प्लेनर। तो इसमें अपने कितने प्लेनर मिल रहे हैं अपने को, जीरो चार, तो आंसर आ जाएगा जीरो फोर। पिरामिडल और जिसमें भी बेटा पिरामिड वर्ड लग गया या टेट्राहेड्रल वर्ड लग गया, वो हमेशा नॉन प्लेनर होती है, याद रखना।
नेक्स्ट बात करते हैं, find the number of species having bond angle less than 109 degree 28 minute. इसमें 109 डिग्री 28 मिनट से कम होगा, इसमें भी कम होगा, इसमें पूरा पूरा 109 डिग्री 28 मिनट, इसमें पूरा पूरा 109 डिग्री 28 मिनट, इसमें भी कम होगा, इसमें भी कम होगा, इसमें 120 होगा, इसमें 180 होगा, इसमें पूरा 109 होगा, इसमें भी कम होगा, इसमें भी कम होगा। तो अपने पास आंसर आ गया 1 2 3 4 5 6 0 6 में 109 डिग्री 28 मिनट से कम होगा बॉन्ड एंगल। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, find the total number of compound containing XS linkage where X is the central atom. X X linkage किसमें है? ये थायोसल्फेट, सोडियम थायोसल्फेट है, इसमें है, इसमें एक्स एक्स लिंकेज है, एस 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 बॉन्ड आता है, इसमें भी है एस एस, नाइट्रोजन स्ट्रक्चर बनेगी इसकी। इसमें बेटा इसकी स्ट्रक्चर याद रखना, पूछा गया क्वेश्चन है, अनसिमेट्रिकल अगले ने दिया है, तो इसकी अनसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर ये होती है, इसमें एन एन बॉन्ड प्रेजेंट है, एक्स एक्स लिंकेज पूछी है इसने, ठीक है, C L O, C L two O seven में नहीं है एक्स एक्स लिंकेज, इसमें भी नहीं है, इसमें एक्स, एक्स एक्स लिंकेज नहीं, सेंट्रल एटम के बीच में नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है। तो अपने पास इसकी स्ट्रक्चर याद रखना, थायोसल्फ्यूरिक, थायोसल्फ्यूरस एसिड, थायरोइन सॉरी, ये पायरोसल्फ्यूरस एसिड है। स्ट्रक्चर कैसी बनेगी, H O S double bond O double bond O S double bond O. तो एस एस लिंकेज पूछिए किसमें किसमें हो गई अपने पास, कितना हो गया, 1 2 3 4 और 5, 0 5 आंसर आ जाएगा अपना, कितना आ जाएगा 0 5। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बेटा बेंट रूल पर है, find the total number of compound और ions having different bond length, different bond length between identical atoms. देखिए बेटा इसमें S P three D hybridization है, परंतु यहां दोनों फ्लोरीन एक्सियल है तो दोनों में सेम मिलेगा, ठीक है। यहां बात करें सेम एटम के बीच में देखना है बेटा, सेम एटम में तो यहां सेम मिलेगा, यहां क्लोरीन क्लोरीन सेम होगा। यहां बात करें P F F C L C L और एफ। अब ये इक्विटोरियल है और ये एक्सियल है, ये बॉन्ड बड़े होंगे किसके कंपेयर में, इसके कंपेयर में, तो एक तो आ गया अपना फर्स्ट, सेम टू सेम इसमें भी यही देखेंगे अपन, दो बी आर एफ फाइव में एक लोन पेयर आ गया, लोन पेयर अगर लोन पेयर नहीं होता तो, तो ये बॉन्ड सेम मिलते, एस एफ सिक्स में, एस एफ सिक्स में सारे बॉन्ड सेम होते हैं, जबकि यहाँ लोन पेयर आ गया तो यहाँ डिफरेंट हो जाएगा, तो एक ये हो गया, इसमें भी डिफरेंट मिलेगा अपने को, इसमें भी सेम, यही दोनों चीज सेम है। I F S F six में तो सेम नहीं मिल-, मतलब सेम मिलेंगे। I F seven में बात करें, इसमें भी बॉन्ड एंगल अलग अलग आ गए, इसमें बेटा जी इक्विटोरियल बॉन्ड क्या होंगे, बड़े होंगे, इक्विटोरियल बॉन्ड क्या होंगे, बड़े होंगे, क्योंकि यहां पर बॉन्ड एंगल कम है।
तो एक आंसर अपना ये आ जाएगा। तो आंसर कितने आ गए, 1 2 3 4 5, 0 5 आंसर आ जाएगा, कितना, 0 5। नेक्स्ट बात करते हैं, find the number of molecule which are planar. Planar molecule कौन से कौन से हैं? टी शेप, वी शेप हमेशा प्लेनर होती हैं, तो ये टी शेप एक, ये non planar, non planar, planar 2, 3, 4 planar, 5 planar, non planar, non planar, 6 planar, ठीक है। तो अपने पास आंसर आ जाएगा 0 6 आंसर आ जाएगा। C L F three planar है, एस एफ फोर है जो पाई शेप होता है, नॉन प्लेनर होता है। जीनोन एफ सिक्स है, डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल है बेटा, ठीक है। जीनोन एफ टू है, लीनियर प्लेनर हो जाएगा। जीनोन एफ फोर है जो स्क्वायर प्लेनर है, प्लेनर हो जाएगा, ठीक है। तो अपना आंसर आ जाएगा 0 6। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या among the following oxygen containing species mark those which have X O X linkage. इसमें एक्स ओ एक्स लिंकेज नहीं है क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर कैसी आती है, ये मार्शल एसिड है बेटा, स्ट्रक्चर फॉर्मेशन पड़ा हुआ अपना, तो ये कैंसिल हो गया। इसमें आएगी, इसकी कैसी होगी, S O S O S O S, X O X linkage आ गया ये एक, इसमें भी आ जाएगी एन टू ओ फाइव की कैसी स्ट्रक्चर होगी, O N double bond O coordinate O double bond O coordinate O. दो, पी फोर ओ टेन की स्ट्रक्चर भी आएगी, रिंग बनानी है, इसमें भी पी ओ पी बॉन्ड आ जाएगा, इसमें भी पी ओ पी आ जाएगा। C L two O seven में, C L two O seven की स्ट्रक्चर कैसी होती है, C L O C L ऐसी स्ट्रक्चर बनाएंगे, मतलब एक्स ओ एक्स बॉन्ड आ गया, इसमें भी आ जाएगा। B O two meta, meta जो होते हैं नॉर्मली क्या साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाते हैं, साइक्लिक बनाएगा, बी ओ बी बॉन्ड आ जाएगा, तो इसमें भी आ जाएगा। तो अपने पास आंसर आ जाएगा 1 2 3 4 5 6, 6 आंसर आ गया, इसका भी 0 6 आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, find the number of oxide which are more acidic than SO3। SO3 किसका एनहाइड्राइड है बेटा, एच टू एस ओ फोर का एनहाइड्राइड है। एच टू एस ओ फोर से ज्यादा एसिडिक कौन होता है, एच सी एल ओ फोर होता है, तो इसमें कौन आ गया, C L two O seven. बाकी सारे इससे वीक होंगे, ये तो बेसिक होता है, ये एम्फोटेरिक होता है, ये दोनों वीक होंगे, तो आंसर आ जाएगा 0 1। मोर एसिडिक पूछा है, मोर एसिडिक तो सी एल टू ओ सेवन ही आएगा। How many of the following molecule are paramagnetic? Paramagnetic कौन से कौन से हैं? ये सुपर ऑक्साइड है, प्लस वन माइनस वन, तो पैरामैग्नेटिक हो गया। ये पेरोक्साइड है, डायमैग्नेटिक है, इसमें माइनस टू है, डायमैग्नेटिक है। ये भी कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है बेटा। ये भी कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक होता है, 15, तो आंसर आ जाएगा 0 3।
How many of the following compounds are thermally more stable than compared to RBF? बेटा जी जिन जितने मोनोएटॉमिक होते हैं उनकी थर्मल स्टेबिलिटी लेटेस्ट एनर्जी से दी जाती है, लेटेस्ट एनर्जी से दी जाती है, टॉप टू बॉटम जाते हैं, लेटेस्ट एनर्जी क्या होती है, डिक्रीज होती है, डिक्रीज होगी, थर्मल स्टेबिलिटी भी डिक्रीज होगी। तो क्या पूछ रहा है ये, how many of the following compounds are thermally more stable, thermally more stable RBF की कंपेयर में कितने ज्यादा स्टेबल हैं, तो एक हो गया ये ज्यादा स्टेबल होगा, लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा है, बी एफ टू की लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा है, सी एफ टू की लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा है, के एफ की लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा है, एन ए एफ की लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा है, तो कितने जीरो फाइव होंगे वो ज्यादा स्टेबल होंगे थर्मली, किसके कंपेयर में, आरबीएफ के कंपेयर में। नेक्स्ट बात करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है अपने पास, which of the following hydrate ion has higher ionic mobility than Be plus two? B plus two की से ज्यादा किसकी थर्मल स्टेबिलिटी, वो सॉरी मोबिलिटी होगी, अपने पता साइज बड़ी होगी तो मोबिलिटी कम हो जाएगी, ठीक है, तो ज्यादा किसकी हो जाएगी अपने पास, इन सभी की ही ज्यादा होगी, सारे साइज में वाटर में साइज इन सबकी ही क्या होगी, स्मॉल होगी, किसके कंपेयर में, बी प्लस टू के कंपेयर में। तो यहाँ आंसर आ जाएगा जीरो सिक्स। सारा पेपर बेटा अपना JEE मेन लेवल का था, बिल्कुल आसान सा पेपर, आसान भी नहीं बोल सकते, कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे सारे के सारे। मिलते हैं नेक्स्ट पेपर में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।